नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। TNC के एडवांस सीरीज में आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। पिछली जो हमारी क्लास थी काफ़ी इंपॉर्टेंट रही, जिसमें हमने मेनली कार्डियोजेनिक शॉक और एक एट्रोपिन के बारे में हमने अच्छे से डिटेल में पढ़ा था। तो आगे हमारी जो क्लास है दोस्तों वापस से हम स्टार्ट करते हैं और पढ़ते हैं। हमारे सामने पहला क्वेश्चन है कि a nurse observe the cardiac monitor of a client, मतलब एक कार्डियक मॉनिटर या ईसीजी दोनों एक ही बात है, ठीक है। कार्डियक मॉनिटर पे भी लीड लगी हुई होती है, उसमें भी जो ईसीजी है वो शो होती है, तो आप कंफ्यूज मत हो जाना कि कार्डियक मॉनिटर क्यों दे रखा है यहाँ पे, ईसीजी क्यों नहीं दे रखा। Who has a had who has had a pacemaker inserted, एक पेशेंट है दोस्तों, उसके पेसमेकर क्या कर चुके हैं, इंसर्ट कर चुके हैं। Place an X on the rhythm strip where there is a evidence of a pacemaker function, मतलब हमें इस स्ट्रिप पे एक एक्स लगाना है कि भाई कहाँ पर पेसमेकर है जो दोस्तों क्या कर रहा है, काम कर रहा है, ठीक है। तो ये ईसीजी है, ये आपको दिखाई दे रही होगी। तो हो सकता है कि क्वेश्चन में वो ऑप्शन देगा तो किस प्रकार से देगा, तो ऐसे दे सकता है कि यहाँ पर ए लिख दिया, यहाँ बी लिख दिया, यहाँ पे सी लिख दिया और यहाँ पे डी लिख दिया। तो अब आपको बताना है कि यहाँ ऑप्शन में ए बी सी डी में से एक सिलेक्ट करना है कि भाई इस ईसीजी के अंदर जो पेसमेकर है वो काम कर रहा है, ये कौन से कौन सी चीज इसको शो कर रही है, ए बी सी और डी। तो बिल्कुल सिंपल है, और ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत है भी नहीं, क्योंकि ज़्यादा डिटेल में बिना बात क्यों जाना जब उसमें से क्वेश्चन आते ही नहीं है। बस मेन चीज़ ये ध्यान रखना कि पेसमेकर कभी भी लगा हुआ होता है तो वहां पर एक स्पाइक देखने को मिलता है, एक सीधी लाइन देखने को मिलेगी इस प्रकार से। देखो ये सीधी लाइन जैसे इसमें दिखाई दे रही थी, इस प्रकार की एक सीधी लाइन क्या होती है दोस्तों, इसके अंदर शो होती है। तो वो चीज शो करती है कि भाई यहाँ पर किसने काम किया है, पेसमेकर पे काम किया है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका, ए हो जाएगा। इस सीधी लाइन को हम स्पाइक के नाम से जानते हैं। इस सीधी लाइन को किस नाम जानते हैं, इसे हम स्पाइक के नाम से जानते हैं। बस थोड़ा सा ये ध्यान रख लेना, इसे हम किस नाम जानते हैं, स्पाइक के नाम से हम इसे जानते हैं। तो ये स्पाइक को क्या करता है दोस्तों, आपका शो करता है, ठीक है। तो ये स्पाइक के नाम से इसे हम जानते हैं। तो जहां पर भी आपको ऐसी सीधी लाइन दिखाई दे, ऐसे स्पाइक दिखाई दे, तो आप समझ जाना कि यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, जो पेस मेकर है वो क्या कर रहा है, काम कर रहा है, ठीक है। अब जैसे पी वेव के पास दिखाई दे तो आप समझोगे कि ये किस कहाँ पे काम कर रहा है, एट्रियम पे काम कर रहा है। क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स के पास दिखाई दे तो समझ जाना कि ये वेंट्रिकल के ऊपर क्या कर रहा है दोस्तों, काम कर रहा है। तो थोड़ा सा इसको भी थोड़ा सा ध्यान रखना। तो बस इसमें छोटा सा इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। इसमें लिख लो, थोड़ी सी लिख लो बस, लिखो लिखो पेसमेकर के पेसमेकर के पेशेंट की पेशेंट की ईसीजी में जी में स्पाइक दिखाई देता है, स्पाइक दिखाई देता, ठीक है, स्पाइक दिखाई देता है। चाहो तो ये वाली जो ईसीजी इसको आप बना लेना आप, ठीक है, अपनी बुक के अंदर वैसे पेन से बना लेना कि भाई कहाँ पर ये काम कर रहे हैं लगभग, थोड़ा सा जैसे थोड़ा सा पी वेव बना के, तो इस प्रकार से एग्जाम्पल के रूप में ये लाइन खींच लेना और फिर नीचे लिख लेना कि स्पाइक है, ये क्या है, स्पाइक है। <clears throat> इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों इसी से रिलेटेड ही है, मैंने आपको पढ़ाया हुआ भी है ये। A nurse observe the following dysrhythmia on a client's cardiac monitor, what rhythm does the nurse identify. भाई इस क्लाइंट की <clears throat> आपने मॉनिटर के ऊपर देखा या ईसीजी में देखा तो आपको ये दिखाई दे रही है, तो ये कौन सी ईसीजी है, किस चीज की ईसीजी है, ये आपको इसमें क्या करनी है, पहचान करनी है। चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं इसमें, atrial flutter, atrial fibrillation, ventricular fibrillation and ventricular tachycardia. पहली चीज है दोस्तों एट्रियल फ्लूटर। एट्रियल फ्लूटर की जो ईसीजी होती है ना, उसके अंदर कैसे अपीयरेंस दिखाई देता है, तो उसके अंदर सो टूथ अपीयरेंस दिखाई देता है। कैसा? सो टूथ जो अपीयरेंस है दोस्तों वो क्या होता है इसके अंदर दिखाई देता है एट्रियल फ्लूटर की ईसीजी के अंदर। तो यहाँ पर ये तो नहीं है, ठीक है, क्योंकि क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स का कुछ पता ही नहीं चल रहा कि कहां पर क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है क्या है, तो ये बिल्कुल गलत हो गया। एट्रियल फिब्रिलेशन की जो ईसीजी होती है दोस्तों उसमें पी वेव नहीं आती है, उसके अंदर क्या होता है, जो पी वेव है दोस्तों वो दिखाई नहीं देती है, तो वो क्या, किसकी होती है, एट्रियल फिब्रिलेशन की क्या होती है दोस्तों, ईसीजी होती है। तो ये, ये भी नहीं है क्योंकि इसमें तो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स कहीं है ही नहीं, जब, जबकि उसमें क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स क्या होता है दोस्तों दिखाई देता है, मेनली पी वेव नहीं आती है। नेक्स्ट है दोस्तों वेंट्रिकुलर टेकीकार्डिया। वेंट्रिकुलर टेकीकार्डिया के अंदर क्या होता है कि क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स बनते हैं, या हम कहें अगर अच्छे लैंग्वेज में हम बात करें तो थ्री और मोर पीवीसी इन ए रो, तीन या उससे ज्यादा पीवीसी जो होती है दोस्तों वो एक रो में क्या होती है दिखाई देती है। तो इस प्रकार की चीजें दिखाई दे किसी में भी, तो उसे हम किस नाम जानते हैं, वेंट्रिकुलर टेकीकार्डिया के नाम से जानते हैं। इसका राइट जो आंसर होगा that would be ventricular fibrillation. Ventricular fibrillation के अंदर कुछ भी नहीं पता चलता। एक्चुअली में जो कंडक्शन सिस्टम है उसमें वो इस प्रकार से काम करता है भाई, SA node, AV node, bundle of His और पुरकिंजे फाइबर। बट यहां पर क्या होता है इसके अंदर कि जो वेंट्रिकल्स है उसके अंदर खुद ऐसी स्ट्रक्चर्स बन जाती हैं जिसको उस पाथवे से कुछ लेना ही नहीं है, और ऐसे नोड के पाथवे को भी क्या करती है, वो खराब कर देती है, जिसे हम एक्टोपिक फोकाई के नाम से हमसे जानते हैं। तो इसके अंदर वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन जो होता है उसके अंदर कोई सी वेव का ही पता नहीं चलता, कोई पी, कोई पी, क्यू आर एस, T, कोई वेव नहीं दिखाई देती है सही से। तो वो जो ईसीजी होती है दोस्तों वो किसकी होती है, आपकी वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन की होती है। और इस ईसीजी में आपको देखो कुछ भी सही से नहीं दिखाई दे रहा है, कोई भी चीज आपको सही से नहीं दिखाई दे रही, तो ये किस चीज की ईसीजी है दोस्तों, आपका वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन की ईसीजी है। ये this is the ventricular fibrillation ECG. तो इसमें, इसमें तो क्या लिखोगे यार, लिखने में वैसे लिख लो वेंट्रिकुलर fibrillation ECG में P Q R S T, P Q R S T wave, waves identify नहीं होती हैं, आइडेंटिफाई नहीं होती हैं। और एग्जाम्पल के रूप में कुछ ऐसे बना लेना, कुछ भी, ये तो थोड़ा सा क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स दिख रहा है, ठीक है, इस प्रकार की ईसीजी बना लेना। तो this is the ventricular fibrillation ECG. Next question पे आते हैं। ये थोड़ा सा बहुत ही डाउट वाला क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को मतलब आपको लगेगा कि यार इसका आंसर ये कैसे आ गया, बट इसको थोड़ा सा हम समझने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा डिफिकल्ट भी है क्वेश्चन, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है। रीजन उसका ये है कि इस क्वेश्चन के अंदर जो लैंग्वेज है ना वो उन्होंने सही से नहीं बनाई, जो उनको बनानी चाहिए थी एकदम प्रॉपर वे में वो उन्होंने नहीं बनाया। पढ़ते हैं फिर समझाता हूं आपको। In addition to atrial fibrillation what ventricular rhythm exhibited by a client does the nurse determine may be converted to a sinus rhythm by cardioversion. भाई इसमें चार वेव्स दे रखी हैं उन्होंने। एक दे रखा है स्टैंड स्टील। स्टैंड स्टील का मतलब होता है दोस्तों एस स्टॉल, ठीक है, सीधी लाइन आ गई इसी के अंदर, बिल्कुल क्या आ गई, सीधी लाइन आ गई है, तो वो क्या कहलाता है स्टैंड स्टील या आपका स्टैंड स्टील या फिर एस स्टॉल कहलाता है। इसके बाद है फिब्रिलेशन। अब फिब्रिलेशन में इन्होंने ये भी नहीं लिख रखा कि भाई कौन सी फिब्रिलेशन है, ये वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन है या एट्रियल फिब्रिलेशन है, कुछ शो नहीं कर रखा, बट इन्होंने दे रखा है भाई इस नेक्स्ट दे रखा है दोस्तों टैकीकार्डिया विद ए पल्स। अब टैकीकार्डिया है लेकिन साथ में क्या है दोस्तों, पल्स है, वो है। नेक्स्ट फ्रीक्वेंट प्रीमेच्योर कॉम्प्लेक्सेस, कि पेशेंट को बार बार क्या आ रहे हैं, पीवीसी आ रही हैं, ठीक है, प्रीमेच्योर वेंट्रिकुलर जो कॉम्प्लेक्सेस है दोस्तों वो क्या हो रहे हैं इसके अंदर बन रहे हैं। पहला जो वर्ड है वो है कार्डियोवर्जन, इसको समझाता हूं फिर बाद में मैं समझाऊंगा। देखो कार्डियोवर्जन में और डिफिब्रिलेशन में ना एक डिफरेंस होता है बस मेन। कार्डियोवर्जन के अंदर क्या होता है दोस्तों कि जो इस जो जो डिफिब्रिलेशन है कार्डियोवर्जन के ऊपर वो हमेशा कहां पे दिया जाता है, जब क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स आता है या फिर हम कहीं आर वेव आती है, दोनों में से कोई भी लिखा हुआ आ सकता है। उसी दौरान क्या देंगे, पेशेंट को शोक देंगे। पेशेंट को शोक देने का जो टाइम है ना वो कब होता है, जब क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स या आर वेव आती है। अब आपको सर हम देखते रहेंगे ईसीजी में, भाई इतना फास्ट होता है ईसीजी, इतना कम टाइम में वो निकलती है, इतना तेज भागती है, तो human being is not enable to pass the shock by, by watching the ECG, ठीक है, ईसीजी स्ट्रिप। तो ईसीजी स्ट्रिप को देखकर हम नहीं कर सकते भाई, तो उसके लिए क्या होगा, हम सेंसर लगाएंगे और खुद जो शॉक की जो मशीन है डिफिब्रिलेटर है वो खुद क्या करता है दोस्तों, उसको आइडेंटिफाई करता है कि भाई कब क्या आ रही है, आर वेव आ रही है, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स आ रहा है, और उसी दौरान करंट देगा वो, उसी दौरान क्या देता है, शॉक देता है। तो इसे हम किस नाम से जानते हैं दोस्तों, कार्डियोवर्जन के नाम से जानते हैं। लेकिन डिफिब्रिलेशन के अंदर मेनली ये शॉक है ना, ऐसे नहीं दिया जाता कि भाई क्यों आर वेव आई तभी दे रहा है, मेनली टी वेव के पास दिया जाता है या फिर वो खुद आइडेंटिफाई करके कहीं भी क्या कर सकता है दोस्तों, दे सकता है। लेकिन कार्डियोवर्जन के अंदर हमेशा और हमेशा जो शॉक है ना दोस्तों कहाँ दिया जाता है, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स, और कहाँ दिया जाता है दोस्तों आपका जो आर वेव आती है तभी हम देते हैं। मेनली जो कार्डियोवर्जन है वो किस किसमें दिया जाता है, जैसे कि कार्डियोवर्जन दोस्तों एट्रियल फिब्रिलेशन में देते हैं, या वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया हो विदाउट पल्स, पल्स नहीं हो, ठीक है, मैंने इसे पढ़ा है आपको अच्छे से, या वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया विद पल्स। अब आपको सर ये दोनों में फिर क्या अंतर हुआ, when pharmacological treatment has been failed, when pharmacological, pharmacological treatment has been, actually में कभी भी कोई पेशेंट वीटी विद पल्स होता है ना, वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया विद पल्स होगा, पहले हम उसको ड्रग्स के द्वारा कोशिश करते हैं कि वो ठीक हो जाए, एमियोडेरोन देके, लीडोकेन देके, ठीक है। लेकिन अगर मान लो ड्रग्स काम ही नहीं कर पा रही हैं, आपने खूब कोशिश कर ली लेकिन काम नहीं कर रही, तो फिर लास्ट में हम क्या करना पड़ेगा दोस्तों, हम पेशेंट को हम क्या करना पड़ेगा, हमें कार्डियोवर्जन करना पड़ेगा। अब इसमें थोड़ा सा एक चीज का ध्यान रखना कि कभी भी ऐसे नहीं है कि भाई जो पेशेंट है उसके अंदर पल्स है तो इसका मतलब वो जो पेशेंट है दोस्तों वो आपको बात भी करेगा आपसे, ठीक है, होश के अंदर भी वो पेशेंट बेहोश भी नहीं है, उसकी कंडीशन ठीक है, तो जो पेशेंट स्टेबल है उस समय आप कैसे शॉक दोगे। तो हमेशा ध्यान रखना इस कंडीशन में पहले हम पेशेंट को क्या करते हैं, सीडेट करते हैं, और फिर पेशेंट को हम क्या देते हैं, शॉक देते हैं। तो थोड़ा सा ध्यान रखना, डायरेक्ट शॉक कभी भी नहीं दिया जाता है, it is a crime, ये क्राइम है। मैं आपसे बात कर रहा हूँ और आप मुझे शॉक दे दोगे, ऐसे नहीं दे सकते ना शॉक। तो शॉक देने से पहले हम पेशेंट को क्या करेंगे, सीडेट करेंगे, बेहोश करेंगे उसको, और फिर हम उस पेशेंट को क्या देंगे दोस्तों, शॉक देते हैं। तो वीटी विद पल्स जो है वो पेशेंट को सीडेट करके दिया जाता है, लेकिन कब देते हैं, हमेशा नहीं देंगे। पहले हम कोशिश करेंगे कि भाई फार्माकोलॉजिकल जो ट्रीटमेंट है उसी के द्वारा जो हमारा पेशेंट है वो क्या हो जाए, ठीक हो जाए। अगर नहीं हो रहा तो फिर नहीं करें। लास्ट है दोस्तों एसवीटी, सुप्रावेंट्रिकुलर जो टैकीकार्डिया है उसके अंदर भी हम क्या करते हैं, देते हैं, ठीक है। तो ये ऐसी कंडीशंस होती हैं जिनमें हम कार्डियोवर्जन करते हैं। अब इसमें चार ऑप्शन है। ये क्वेश्चन इसलिए देखो एसिस्टोल में तो हम कभी देते ही नहीं है, क्योंकि <clears throat> पिछली क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था कि मेनली उसमें लिखा हुआ रहता है भाई शॉक कहाँ देते हैं, जब सीपीआर पढ़ा, सीपीआर के बारे में थोड़ा सा जब हम देखा था उसमें कि भाई पल्सलेस वीटी हो या वीएफ हो, इधर की साइड क्या होता है, एसिस्टोल होता है दूसरी साइड, ठीक है। सीपीआर में हम दो, दो चीजें पढ़ते हैं ना, देखो एक बार दिखाई देता हूँ, कंफ्यूज क्यों होना, इसमें है क्या, इसमें दे नहीं रखा है, अभी बता नहीं पाऊंगा मैं आपको, लेकिन आपको थोड़ा सा बस ध्यान रखना है कि जब हम सीपीआर पढ़ते हैं तो सबसे पहले ये देखते हैं भाई पेशेंट मान लो एकदम से कार्डियक अरेस्ट में चला गया और उसका हार्ट काम नहीं कर रहा, आपने पल्स चेक ही नहीं आ रही, और हम उसको क्या दे रहे हैं दोस्तों, हम उसको सीपीआर दे रहे हैं। तो हम ये देखेंगे कि फिर उसके हम इस, वो लगाएंगे, ईसीजी लीड लगाएंगे। अगर ईसीजी लीड के अंदर वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया विद आउट पल्स आता है, वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया विदाउट पल्स आता है, या फिर क्या आता है दोस्तों वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन, तो उस कंडीशन में पेशेंट को जब जब क्या देते हैं, शॉक देते हैं। दूसरी तरफ एसिस्टोल होता है, मतलब भाई हार्ट रेट आनी, तो वहां पर हम एडीआर देते हैं, उसको शॉक से कोई फायदा नहीं होता है। ऐसे नहीं कि भाई शॉक दे दिया तो कुछ फायदा होगा, कोई फायदा उसमें नहीं होता है, तो एसिस्टोल में तुम नहीं देंगे। नेक्स्ट दोस्तों इसमें फिब्रिलेशन तो दे दिया इन्होंने, बट फिब्रिलेशन को इन्होंने क्या किया थोड़ा सा समझाया नहीं भाई कौन से कौन से प्रकार का फिब्रिलेशन है, ये क्या है, तो इस कारण से इसका आंसर ये नहीं माना। अब इसका राइट जो आंसर जो उन्होंने माना है that is tachycardia with a pulse माना है।
अब एक्चुअली में दोस्तों ये टैकीकार्डिया को यहाँ पर ये समझाना चाह रहे हैं, उनको वैसे लिखना चाहिए था, मैं मान रहा हूँ कि क्वेश्चन गलत है, ऐसा क्वेश्चन नहीं होना चाहिए, ऑप्शन हमेशा क्लियर होना चाहिए। इनको वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया लिखना चाहिए था विद ए पल्स। अब आप क्वेश्चन विद ए पल्स में तो नहीं देते, अब इसमें इनको पूरा सेंटेंस जो है वो ये लिखना चाहिए था ventricular tachycardia with a pulse when pharmacological treatment has been failed, but इन्होंने नहीं लिखा। लेकिन चारों ऑप्शन में लास्ट के फ्रीक्वेंट प्रीमैच्योर कॉम्प्लेक्सेस कि बार बार क्या आ रहे हैं दोस्तों, प्रीमैच्योर कॉम्प्लेक्स आ रहे हैं, तो यहाँ पर तो हम देते ही नहीं है, ठीक है। फिब्रिलेशन को सही से डिफाइन नहीं कर रखा और एसिस्टोल में देते नहीं है। तब इसका जो राइट आंसर उन्होंने क्या माना है दोस्तों, टैकीकार्डिया विद पल्स माना है। लेकिन मैं सच बता रहा हूँ इसका जो राइट ऑप्शन जो होना चाहिए टैकीकार्डिया विद पल्स नहीं लिखा होना चाहिए था, ये लिखा होना चाहिए ventricular tachycardia with a pulse when pharmacological treatment has been failed. तब हम उस पेशेंट को क्या करते हैं दोस्तों, शॉक देते हैं या कार्डियोवर्जन देते हैं, ठीक है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ये माना गया है। अब जो भी है, मैं तो इसके साथ नहीं हूं, लिखो, लेकिन हम सही लिखेंगे। देखो ventricular tachycardia with a pulse में जब pharmacological treatment, pharmacological treatment fail हो जाता है, फेल हो जाता है तो पेशेंट को, तो पेशेंट को सीडेट करके, सीडेट करके कार्डियोवर्जन दिया जाता है, दिया जाता, ठीक है। तो मेरी, मेरी तरफ से तो क्वेश्चन ही गलत है, बट अब क्वेश्चन है तो सोल्व करवाना जरूरी है, नहीं तो फिर क्या फायदा। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एक अच्छी नॉलेज देगा आपको। What nursing action should be nurse included in the plan of care for a client who had a permanent fixed asynchronous pacemaker inserted. एक क्लाइंट है दोस्तों, उसके अंदर आपको प्लान ऑफ केयर बताना है कि क्या इंक्लूड करना है। जिस क्लाइंट के अंदर आपने उसके अंदर क्या इंप्लांट कर रखा है, एक परमानेंट पेसमेकर इंप्लांट कर रखा है जो कि फिक्स्ड है, ठीक है। एसिंक्रोनस का मतलब है वो कि डिमांड पेसमेकर नहीं है वो, उसमें आप बताओगे भाई इतनी हार्ट रेट से कम होगा तब आपको क्या करना है, काम करना है, तो वो उस हिसाब से क्या करेगा दोस्तों, काम करेगा। तो उसमें आप क्या नर्सिंग मैनेजमेंट उसमें दोगे। पहला दे रखा है कि instruct the client that it is better to sleep on two pillows. हम पेशेंट को ये बताएंगे कि भाई आपके जो पेसमेकर लगा हुआ है तो आपको दो पिलो लगाकर क्या करना चाहिए, सोना चाहिए, दो तकिए लगाकर सोना चाहिए। नेक्स्ट ऑप्शन क्या दे रखा है, encourage the client to reduce activity from former level, कि आप पहले जितना काम करते थे ना उससे एक्टिविटीज बिल्कुल क्या कर दो दोस्तों, कम कर दो। थर्ड क्या दे रखा है, teach the client to keep daily accurate record of the pulse, कि भाई आप कितनी पल्स रहती है ना उसका रिकॉर्ड क्या रखो आप अपने पास रखो, एक डायरी बनाओ उसमें लिखा करो भाई मेरी इतनी पल्स आ रही है, इतनी आ रही है। लास्ट देखे, inform the client that the pacemaker functions when the heart rate drops below a preset rate. भाई क्लाइंट को ये इन्फॉर्म करो कि पेसमेकर तब काम करता है जब हार्ट रेट जो है वो एक रेट से क्या हो जाती है, कम हो जाती है ना, तब वो क्या करता है दोस्तों, आपका काम करता है।
अब इसमें हमें क्या बताना है, आंसर बताना है कि क्या होगा। तो हम थोड़ा सा इसमें पेस मेकर के बारे में हम क्या कर लेते हैं दोस्तों, पढ़ लेते हैं, क्योंकि फिर कहीं आपको मौका नहीं मिलेगा यहाँ पे पढ़ने का पेस मेकर के बारे में। तो थोड़ा सा पेस मेकर के बारे में हम पढ़ते हैं इस क्लास में। पेस मेकर है क्या दोस्तों? एक आर्टिफिशियल इलेक्ट्रॉनिक क्या है, डिवाइस है। कब यूज करते हैं? जो जब हार्ट है दोस्तों उसका नॉर्मल कंडक्शन जो पाथवे है एसए नोड से AV node, bundle of His, Purkinje fibre, वो क्या हो गया हो, डैमेज हो गया हो, तो उस समय हम इसका क्या करते हैं दोस्तों, यूज करते हैं। तो वो डिवाइस क्या कहलाती है आपका, पेस मेकर कहलाती है। तो लिख लो, it is an, it is an artificial electronic device, it is an artificial electronic device used to pace the heart, मतलब जैसे ऐसे नोड जो काम कर रहा है उसी, उसी की तरह use to pace the heart when क्या होगा, जो नॉर्मल जो कंडक्शन है वो क्या नहीं कर रहा हो, काम नहीं कर रहा हो। जब नॉर्मल कंडक्शन जो पाथवे है वो क्या हो गया, वो डैमेज हो गया हो, तो when normal conduction pathway has been damaged, जब नॉर्मल कंडक्शन पाथवे काम करना बंद कर रहा हो, सही से काम नहीं कर रहा हो, उस कंडीशन के अंदर एक आर्टिफिशियल रूप से हम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस लगाते हैं जो कि हार्ट को ऐसे नोड की तरह क्या करेगा, पेस करता है। तो उसे हम किस नाम से जानते हैं दोस्तों, पेस मेकर के नाम से जानते हैं। तो ये आपका यहाँ पर पेस मेकर लगा हुआ है। पेस मेकर के अंदर यहाँ पर बैटरी लगी हुई होती है, इसके अंदर लीड होती है। ये लीड वेनस सिस्टम के द्वारा जाती है अंदर, ध्यान रखना, किसके द्वारा, वेनस सिस्टम के द्वारा। मैं आर्टिकल नहीं बोल रहा हूँ, वेनस सिस्टम के द्वारा। देखो यहाँ पर ये दिख रहा है आपको वेना कावा है, ये उसके द्वारा जाती है। क्या तो वो लीड एट्रियम में जाएँगी, एक तो एट्रियम में या एक वेंट्रिकल या फिर दोनों वेंट्रिकल में भी ये लीड क्या कर सकती है दोस्तों, जा सकती है। तो उस प्रकार से क्या करता है, ये पेस करता है, ठीक है। जो इलेक्ट्रिकल जो एक्टिविटीज उनको वहाँ तक पहुंचाता है। ये सिंपल सी बात है, कोई इतना ज्यादा उसमें है नहीं भाई। ऐसे नोड का जो पाथवे है, जो सॉरी कंडक्शन सिस्टम का जो पाथवे है, उसी की तरह ये क्या करता है दोस्तों, काम करता है। अब जो पाथवे सही से काम नहीं कर रहा उस प्रकार से लगाएँगे, ऐसे नोड नहीं काम कर रहा सही से तो सिर्फ एट्रियल लीड लगाएँगे या साथ में एक लीड लगा देंगे। अगर कुछ भी काम नहीं कर रहा तो एट्रियल लीड के साथ में दोनों क्या करते हैं, वेंट्रिकुलर लीड लगाते हैं। तो मैक्सिमम मेनली तीन, तीन लीड लगाते हैं हम, एक एट्रियल लीड और एक वेंट्रिकुलर लीड और एक राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल लीड। ये तीन हो गए, एट्रियल, राइट और लेफ्ट वेंट्रिकुलर लीड। लेकिन कई पेशेंटों के अंदर सिर्फ राइट वेंट्रिकुलर लीड या फिर लेफ्ट वेंट्रिकुलर लीड लगाते हैं। तो एक ये भी देख, अभी लिखा देता हूं मेरे को, फिर आपको समझ में आ जाएगा थोड़ा सा ना। अब देखो इसके अंदर क्या है।
आजकल जो पेसमेकर जो है ना, इसमें दो सिंक्रोनाइज्ड और एसिंक्रोनाइज्ड है, मैं थोड़ा सा उसको समझाता हूँ, फिर आगे मैं इस बारे में बताऊंगा, मैं लीड के बारे में हम अभी लिख लेंगे, है ना, ठीक है, तो टेंशन मत करना। जो पेसमेकर आजकल क्या होते हैं, डिमांड पेसमेकर आते हैं या सिंक्रोनाइज्ड पेसमेकर आते हैं, तो ये क्या होते हैं थोड़ा सा इनके बारे में लिख लो। डिमांड और सिंक्रोनाइज्ड पेसमेकर क्या होते हैं। डिमांड या सिंक्रोनाइज्ड जो पेसमेकर होते हैं ना दोस्तों, उनके अंदर क्या होता है कि ये दोनों काम करते हैं। ये क्या करते हैं, दोनों काम करते हैं। ये सेंसरी डिवाइस का भी काम करते हैं और पेसिंग का भी काम करते हैं। तो इनके अंदर दो डिवाइस लगी हुई होती है डिमांड पेसमेकर में, एक सेंसरी डिवाइस और एक होती है पेसिंग डिवाइस। अब सेंसरी जो डिवाइस है ना दोस्तों, वो क्या काम करती है भाई, सेंसरी डिवाइस सेंस का काम करेगी। तो ये वो सेंस करती है कि भाई जब हार्ट रेट अगर एडिक्वेट है ना, तो उस समय पेसमेकर क्या नहीं करता है, काम नहीं करता है। तो ये काम कौन करती है, उसकी सेंसरी डिवाइस काम करती है। तो ये रोकने का काम करती है एक तरह से। तो inhibit the pacemaker, inhibit the pacemaker when, inhibit the pacemaker when heart rate is adequate. जब हार्ट रेट सही से काम कर रही है ना, उस समय कहेगा भाई पेसमेकर तेरे को काम करने की जरूरत ही नहीं है। और पेसिंग डिवाइस के अंदर क्या होगा दोस्तों, जब सही से काम नहीं कर रहा तो उस समय ही काम करना करेगा, तो ट्रिगर करेगा, ये काम करेगा ट्रिगर द पेसमेकर, पेसमेकर। लेकिन एसिंक्रोनाइज्ड के अंदर क्या होता है दोस्तों, सिर्फ वो उसको उसके अंदर हम प्रीसेट डाल देते हैं कि भाई इतनी हार्ट रेट हो तो इतने पे आपको क्या करना है दोस्तों, काम करना है, और वैसे आपको काम नहीं करना है। तो उसमें सिर्फ क्या रहती है, पेसिंग डिवाइस होती है, सेंसरी नहीं होती है। तो वो क्या हो जाता है आपका एसिंक्रोनाइज्ड हो जाता है। तो डिमांड पेसमेकर या सिंक्रोनाइज्ड पेसमेकर कौन से होते हैं, जिनके अंदर दो प्रकार की डिवाइसेस होती हैं, एक सेंसरी होती है और एक पेसिंग होती है। सेंसरी डिवाइस क्या करेगी, ये देखेगी भाई, सेंस करेगी भाई हार्ट रेट कितना है। हार्ट रेट अगर मान लो सही से काम कर रहा है तो वो उसको पेसमेकर को काम नहीं करने देगी। तो जैसे हार्ट रेट ड्रॉप होगी, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स जो है वो दोस्तों वो नहीं आ रहा, तो उस समय वो क्या करेगा, ट्रिगर करेगा और अपना फंक्शन क्या करेगा, परफॉर्म करता है। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा रखना, ध्यान रख लेना। अब इसके बाद में हम बात करते हैं टाइप ऑफ पेसमेकर की, वो लीड है वो इसी में बताऊंगा मैं आपको। टाइप ऑफ पेसमेकर, पेसमेकर दो प्रकार के होते हैं दोस्तों, एक होता है परमानेंट और एक होता है टेम्पररी। मेन जो डिफरेंस है दोस्तों वो ये ध्यान रखना कि परमानेंट जो है वो टोटली है ना इंप्लांटेड रहेगा, मतलब जो बैटरी है ना वो भी अंदर ही रहेगी। ठीक है, बैटरी भी क्या रहेगी अंदर। और टेम्पररी क्या होता है दोस्तों कि उसके अंदर कई प्रकार का होता है वो, और सबके अंदर ही बैटरी जो है ना वो बाहर रहेगी। बस एक डिफरेंस ये ध्यान रखना। कई प्रकार का होता है ट्रांसक्यूटेनियस, उसमें सब कुछ ही बाहर रहता है, बट फिर भी आपको याद रखना कि टेम्पररी के अंदर जो बैटरी है ना दोस्तों वो हमेशा क्या रहेगी, बाहर रहेगी। तो परमानेंट जो है, पहले परमानेंट लिखा देता हूं फिर आपको समझ में आ जाएगी चीजें। पहले लिखते हैं परमानेंट। परमानेंट में क्या होगा, परमानेंट के अंदर ये पेसमेकर implanted totally in the body, ठीक है, मतलब विद बैटरी है ना, totally in the body, totally in body with power source, with power source, power source के साथ में बॉडी के अंदर क्या होता है दोस्तों, इंप्लांट होता है ये, ठीक है। बैटरी को ज्यादातर हम सबक्यूटेनियसली लगाते हैं और ज्यादातर हम नॉन डोमिनेंट जो हैंड होता है, नॉन डोमिनेंट जो साइड है हमारी, उसमें पेक्टोरल, पेक्टोरल जो मसल है दोस्तों उसके ऊपर हम क्या करते हैं, इसको इंप्लांट करते हैं। तो बैटरी इसमें लिख लेना, हो सकता है कि क्वेश्चन पूछ ले कि कौन सी मसल के ऊपर मेनली लगाया जाता है। तो बैटरी इज इम्प्लांटेड, बैटरी को हार्ट में थोड़ी लगाएंगे, इम्प्लांटेड सबक्यूटेनियसली, कहाँ लगाते हैं, सबक्यूटेनियसली लगाते हैं, usually over the, usually over the pectoral muscle. तो ये क्वेश्चन बन सकता है कि कौन से मसल के ऊपर लगाते हैं, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान रखना, usually over the pectoral muscle, कौन सी side, non dominant side, non dominant side. काफी साल तक एक काम करती है, दस साल तक काम करती है, फिर उसके बाद में दोबारा से बैटरी चेंज नहीं होती है, पूरा ही जो पेस मेकर है उसी को क्या करना पड़ता है दोस्तों, चेंज करना पड़ता है। अब क्वेश्चन क्या क्या बनेंगे, पहला क्वेश्चन यहाँ पर यह बनेगा कि भाई जो लीड जो है ना, वो जो मतलब लीड जा रही है, जो यहाँ पर मैंने लीड बताया इनको हम बोलते हैं पेसिंग लीड, ठीक है। ये जो लीड जा रही है यहाँ पे, जैसे ये एट्रियम के अंदर आई है, ये वाली जा रही है, ये वाली जा रही है, इन्हें हम बोलते हैं पेसिंग लीड, ठीक है। क्या बोलते हैं इनको हम, पेसिंग लीड के नाम से जानते हैं। तो जो पेसिंग लीड है ना, उनको हम किस प्रकार से प्लेस करते हैं, तो ट्रांसवेनसली भेजते हैं इनको। तो pacing leads are placed, pacing leads are placed कैसे करेंगे, ट्रांसवेनसली, कहीं आर्टरी मत लिख देना, ट्रांसवेनसली। तो पहले चीज तो ये ध्यान रखना। दूसरा दोस्तों कहां पर प्लेस की जाती है, जो मैंने आपको बताया था, मैं आगे बता दूंगा आपको। तो प्लेस्ड एट, तो ध्यान रखना mainly right atrium and one और बोथ, वन और बोथ वेंट्रिकल, मतलब राइट एट्रियम तो प्लेस करेंगे, साथ में एक एट्रियम में जरूरत है तो एक में, या फिर दोनों में क्या करते हैं हम प्लेस करते हैं। तो तीन लीड हो गई, राइट एट्रियम, एक राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल, या फिर दो भी हो सकती हैं, राइट एट्रियम या फिर राइट वेंट्रिकल या लेफ्ट वेंट्रिकल, ऐसे ज्यादातर ऐसे होता है, राइट एट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकल ऐसे होता है, ठीक है, मेनली। तो इस प्रकार से क्या होती है दोस्तों, इसकी क्या होती है, लीड होती है। दूसरा टाइप आता है आपका टेम्पररी, टेम्पररी पेसमेकर। टेम्पररी जो पेसमेकर जो होते हैं दोस्तों, उनका जो पावर सोर्स होता है, जो बैटरी जो होती है वो आउटसाइड द बॉडी होती है। तो power source is, power source is outside the body, जो पावर सोर्स होगा वो बॉडी क्या होता है, आउटसाइड होता है। इसके कई सारे टाइप होते हैं, तो ये थोड़े से टाइप्स देख लेना। तीन इसके टाइप होते हैं। पहला जो टाइप है दोस्तों उसका हम बोलते हैं ट्रांसवेनस, मतलब सेम परमानेंट वाले की तरह लगा देते हैं, बस बैटरी को क्या लगा देते हैं, बाहर लगा देते हैं। एक होता है एपिकार्डियल, हार्ट सर्जरी करेंगे और एपिकार्डियम के अंदर क्या करेंगे दोस्तों, इंप्लांट कर देते हैं, ठीक है। एपिकार्डियम के अंदर वो लगा देंगे हम, जो भी लीड्स होती हैं वो। और लास्ट होता है उसमें कुछ भी अंदर नहीं लगाया जाता, सब कुछ बाहर रहता है, तो ट्रांसक्यूटेनियस। लेकिन ट्रांसक्यूटेनियस तो इतना मतलब टेम्पररी होता है कि कुछ ही घंटों तक ये काम करता है, उसके बाद में हमें सर्जरी करनी पड़ती है, ठीक है, मेनली। इसके बाद हम बात करते हैं, देखो समझ में आ गया वो तीनों, ट्रांसवेनस वही सेम, उसमें बैटरी क्या रहेगी दोस्तों, बाहर रहेगी और बाकी लीड्स अंदर इंसर्ट कर देते हैं। एपिकार्डियम के अंदर क्या कहते हैं, हम हार्ट सर्जरी करते हैं और जो लीड है दोस्तों उनको अटैच किया जाता है। थोड़ा सा लिख लो चाहो तो, हार्ट सर्जरी करेंगे and lead attached, lead attached to epicardium, epicardium. और थर्ड है आपका, और पावर सोर्स को जो है वो बाहर लगाते हैं, ठीक है, ये भी ध्यान रख लेना, power source outside, power source outside, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों ट्रांसक्यूटेनियस, ट्रांसक्यूटेनियस बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। ट्रांसक्यूटेनियस में क्या होगा, पहली बात तो नॉन इन्वेजिव होता है, ये भी ध्यान रखना। ऐसे नहीं कि भाई लीड वेड कुछ अंदर नहीं लगा जाती, सब चीजें जो भी इंपल्सेस है वो बाहर से देता है वो, ठीक है। तो इसमें वही होता है, एक पा, पावर सोर्स होगा और एक इसके अंदर क्या होगा, कंट्रोल डिवाइस होती है जो rate and voltage control device कहलाती है। तो इसके अंदर जो पावर सोर्स होगा वो बाहर होगा, तो इसके अंदर एक तो पावर सोर्स होता है, सब चीजें बाहर ही होती है, मतलब power source plus rate and control device, voltage लिखो, rate and voltage control device, voltage control device, भाई इलेक्ट्रिकल करंट को किस प्रकार से वो करना है। अब इसके अंदर हम क्या करते हैं दोस्तों, दो बड़े बड़े, ठीक है, लार्ज मल्टी फंक्शन इलेक्ट्रिकल पैड क्या करते हैं दोस्तों, इंसर्ट करते हैं। इसी से क्वेश्चन बनता है, देखो तो इसके अंदर अटैच करते हैं, सॉरी इंसर्ट बोल रहा हूं मैं, अटैच करते हैं हम टू, दो पैड, अटैच टू पैड्स, दो पैड हम क्या करते हैं इसके ऊपर क्या करते हैं दोस्तों, अटैच करते हैं, जो कि मल्टी फंक्शन इलेक्ट्रोल क्या होते हैं दोस्तों, आपके पैड होते हैं। इनसे पोजीशन से रिलेटेड जो है ना दोस्तों वो क्वेश्चन बन सकता है, पोजीशन से रिलेटेड कि भाई ये जो पैड है ना कहां पे लगाए जाते हैं। तो देखो ये जो पैड है ना दोस्तों इस प्रकार से लगाए जाते हैं, बड़े बड़े दो पैड होते हैं। एक जो लगाया जाता है वो लगभग वी थ्री वी फोर के पास लगाया जाता है, ठीक है, वी थ्री वी फोर।
एक बुक में वी थ्री मिला, एक में वी फोर मिला, ठीक है। तो एक तो सा, सामने की साइड लगाया जा रहा है तो एंटीरियर चेस्ट, एक पैर तो हम कहां लगा रहे हैं, सामने की साइड लगा रहे हैं, एंटीरियर चेस्ट में लगा रहे हैं। दूसरा जो है ना दोस्तों, वो हमारे जो स्पाइन है, ठीक है, ये हमारी जो स्पाइन है और जो स्कैपुला है उन दोनों के बीच में, ठीक है, जो स्कैपुला जो बोन है उन दोनों के हम लगभग क्या लगा रहे हैं, बीच में लगा रहे हैं, किसमें, बैक में। तो दूसरा जो है, इसको लिखाई देता हूं इन दोनों को क्योंकि पता नहीं क्वेश्चन आ जाए। तो एक पैड है, वन ट्रांसक्यूटेनियस जो पैड है, वन ट्रांसक्यूटेनियस जो पैड है ये लगभग वी थ्री वी फोर जहां लीड लगती है ना वहां पर लगाते हैं हम, ठीक है, या फिर लिखा हुआ एंटीरियर चेस्ट, एंटीरियर चेस्ट। और सेकंड जो है दोस्तों, सेकंड पैड जो है, ये फर्स्ट लिख लो सेकंड लिख लो, सेकंड फोर जो सेकंड जो है वो between spine and left scapula, between spine and left scapula, ठीक है। ये एपेक्स सॉरी हार्ट का जो लेवल होता है उस पर होता है, तो at the level of heart, at the level of heart लगा पीछे की साइड, ठीक है, बैक, ये वाला क्या होता है दोस्तों, बैक होता है। इसमें ये लिखा हुआ है, ये भी लिख लो एक बार देख लो, plus anterior pacing pad over the palpable cardiac apex, ठीक है, हो सकता है कार्डियक एपेक्स दे दे, वी थ्री लिखा हुआ है यहाँ पे वैसे, और posteriorly at the inferior aspect of the scapula, तो थोड़ा सा स्केपुला का बस आपको ध्यान रखना है, ठीक है। The pacing current passes through the skin and chest wall structures to reach the heart, ठीक है, स्किन के थ्रू क्या करता है वो करंट जो है दोस्तों, वो इलेक्ट्रिकल करंट जो है वो अंदर क्या करता है, एंटर करता है बस। तो इसके जो ये है ना, थोड़ा सा ध्यान रख लेना इसका ना, इससे रिलेटेड मान लो क्वेश्चन आ गए कहीं घबरा मत जाना कि भाई क्या क्या है सर, इसका थोड़ा सा ध्यान रख लेना ये। अब इसके बाद मैंने इसके इंडिकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, भाई पेसमेकर हम कहाँ कहाँ लगाते हैं, तो ये थोड़ा सा क्वेश्चन आता है इंडिकेशन का, मैं ट्रिक के द्वारा आपको मैं ये समझा दूंगा, ठीक है। ट्रिक हमारी एबीसी है वेरी सॉफ्ट, ए बी सी है वेरी सॉफ्ट, ठीक है। वैसे तो याद नहीं होगा क्योंकि बहुत सारे होते हैं इसमें। एक तो इसमें दोस्तों सेकंड डिग्री और third degree atrioventricular block, AV block, इसलिए ए फॉर एवी आ गया ना, और साथ में एट्रियल फिब्रिलेशन, एट्रियल फिब्रिलेशन के अंदर लगाते हैं, ठीक है। बी फोर क्या बनता है आपको सबको पता है यार, bundle branch block, B four क्या बनेगा, bundle branch block. C for cardiomyopathy, C for क्या बनेगा, कार्डियोमायोपैथी, मेनली डायलेटेड और हाइपरट्रोफी जो होती है उसमें, ठीक है। इसके बाद में H, H for heart failure में भी कर सकते हैं, pacemaker heart failure, heart failure की कंडीशन हो उसमें भी, ठीक है। V for VT, ventricular tachycardia में भी कर सकते हैं। और सॉफ्ट का मतलब याद रख लेना कि ऐसे नोड काम नहीं कर रहा हो तब, तो ऐसे नोड डिसफंक्शन।
हो गया याद? ऐसे याद हो जाएगा अगर आप ट्रिप से पढ़ोगे और एक दो बार इनको पढ़ोगे ना तो मतलब ज्यादा। अब एक क्वेश्चन बनता है डायरेक्टली, ठीक है, डायरेक्टली क्वेश्चन ये बनता है दोस्तों कि कभी भी किसी भी पेशेंट के अंदर आप ट्रांसक्यूटेनियस जो पैड है वो लगा रहे हो तो आप पेशेंट को क्या बताओगे? तो पेशेंट को ये बताओगे, पेशेंट को ना बहुत दिक्कत होती है, कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं, क्योंकि वो एकदम से क्या करता है, करंट छोड़ता है तो कॉन्ट्रैक्शन होते हैं, तो पेशेंट के लिए क्या होता है, अनकंफर्टेबल होता है। तो पेशेंट को बताना पड़ता है हमें कि भाई आपको मसल्स कॉन्ट्रैक्शन होंगे, वो क्या होंगे, थोड़े अनकंफर्टेबल होंगे, लेकिन कुछ समय के बाद में हम परमानेंट पेसमेकर लगा देंगे तो आपको इतनी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो क्वेश्चन ये आएगा कि बिफोर इनिशिएटिंग, बिफोर इनिशिएटिंग मतलब स्टार्ट करने से पहले ट्रांसक्यूटेनियस पैड थेरेपी या pacemaker therapy, what will you instruct, what will you instruct the client, instruct the client. अब इसका राइट आंसर लिख लो। हम ये बताएंगे कि भाई मसल्स कॉन्ट्रैक्शंस होंगे वो थोड़े से अनकंफर्टेबल होंगे, तो muscles contraction are uncomfortable, are uncomfort, क्या लिख दिया मैंने, तो ये बताना पेशेंट को क्या होता है दोस्तों, जरूरी होता है, ठीक है। इसके बाद मैं क्या पढ़ाऊं, इसके बाद इसके आते हैं कॉम्प्लिकेशंस लिख लो, थोड़े बहुत छोटे मोटे कॉम्प्लिकेशंस लिख लेते हैं। मतलब जैसे मान लो दोस्तों हम इंसर्ट कर रहे हैं तो उस जगह से क्या हो सकता है, इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है। इंसर्शन साइट पे क्या हो सकता है, हीमेटोमा हो सकता है, haematoma at insertion site, insertion site पे, ठीक है। ये न्यूमोथोरेक्स भी कोज करवा सकता है, क्या कोज करवा सकता है, न्यूमोथोरेक्स। या फिर दोस्तों जो लीड है ना वो कई बार हार्ट को क्या कर देती है, परफोरेट कर देती है, तो परफोरेशन बाय लीड, पेसिंग जो लीड है जो मैंने आपको ऊपर बताई थी, परफोरेशन बाय लीड, ठीक है, ये भी कॉज करवा। प्लेसमेंट को देखने के लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, एक्सरे करवाते हैं, भी थोड़ा सा ध्यान रख लेना। जो प्लेसमेंट है उसको चेक करने के लिए हम क्या करवाते हैं दोस्तों, पेशेंट के अंदर हम एक्सरे करवाते हैं। अब कुछ क्वेश्चंस बनते हैं नर्सिंग मैनेजमेंट से रिलेटेड, तो थोड़ा सा नर्सिंग मैनेजमेंट इसमें लिख लो आप, है ना, क्योंकि हमारे तो ज़्यादातर क्वेश्चंस जो आते हैं पेस मेकर में वो नर्सिंग मैनेजमेंट से रिलेटेड ही ज़्यादा आते हैं। देखो पेशेंट को ये बताना है कि भाई ऐसे नहीं है कि आप बस एक बार लगवा लिया दस साल बाद आकर मुझसे मिल रहे हो। पेशेंट को बताओ भाई आपको बीच बीच में आना है फॉलोअप केयर के लिए, आपकी जो ईसीजी है वो की जाएगी, देखा जाएगा सही से काम कर रहा है या नहीं कर रहा। तो हम पेशेंट को हम कहेंगे कि भाई कार्डियोलॉजिस्ट के साथ में आपको रेगुलर रूप से क्या करना है, फॉलो करना है कि भाई पेसमेकर है वो सही तरह से काम कर रहा है या नहीं कर रहा। तो teach the patient, teach the patient to maintain, मतलब बीच बीच में आना है तो मेंटेन करना है, to maintain follow up care, follow up care with cardiologist, with cardiologist for proper functioning of pacemaker, for proper functioning of pacemaker, ठीक है। इसके बाद में आपको भाई इंसर्शन साइट जहां से है उस जगह पे कहीं भी आपका अगर इन्फेक्शन के साइन दिखाई दे तो वो आप क्या करना, रिपोर्ट करना। तो रिपोर्ट एनी, जिसमें बैटरी बाहर लगी होती है मेनली वहां पर ज्यादा प्रॉब्लम होती है, ठीक है, टेम्पररी वाले में report any sign of infection site, of infection site नहीं, उसको पहले से समझाएंगे भाई फीवर उवर आए, कोई दिक्कत आए तो आप हमें बताना, तो उसको फिर उस हिसाब से वो क्या करता है वो रखता है, ठीक है। जहाँ से इंसिजन जो होता है, अगर ओपन हार्ट सर्जरी की गई है या इंसर्शन किया गया है तो उसमें उसको ये कहा जाता है कि भाई जो इंसिजन जो साइट है ना उसको आपको चार दिन तक लगभग इम्प्लांटेशन के लगभग चार दिन तक क्या रखना है, उसको ड्राई रखना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बनता है सीधा सीधा, तो कीप इंसिजन साइट, क्वेश्चन बन लेना, कीप इंसिजन साइट ड्राई, ठीक है, for at least four days, four days after implantation. ये चीज पेशेंट को बताने क्या होती है दोस्तों, जरूरी होती है। जैसे ही पेशेंट की मान लो सर आपने इंप्लांट किया है तो उसको ये कहा जाता है कि भाई कुछ दिन तक जब तक कार्डियोलॉजिस्ट आपको नहीं कहे तब तक आपको जो अपनी जो आर्म है, ठीक है, जिस साइड पेसमेकर लगा हुआ है तो उस जो आर्म है दोस्तों उस आर्म को क्या करना है आपको अवॉइड करना है, लिफ्टिंग आर्म को क्या करना है दोस्तों आपको अवॉइड करना है जब तक आपको कार्डियोलॉजिस्ट नहीं कह दे तब तक, ठीक है। तो अवॉइड लिफ्टिंग आर्म, कैसे लिखूं इसको, अवॉइड लिफ्टिंग आर्म, कौन सी जहां पर पेसमेकर लगी हुई है, आर्म ऑन पेसमेकर, पेसमेकर क्या लिखें इसमें, टिल कार्डियोलॉजिस्ट अप्रूवल, ऐसे लिख लो, जब तक कि कार्डियोलॉजिस्ट अप्रूव नहीं करते तब तक उस आर्म को क्या नहीं करना, आपको उठाना नहीं है ना, अप्रूवल, ठीक है। तो क्वेश्चन बन सकता है ये भाई, ऐसे चार ऑप्शन दे देगा इसमें से कौन सी चीज सही है, उसमें आपको थोड़ा सा इसके बारे में पता होना चाहिए कि भाई क्या कहना चाह रहा है। ध्यान रखना थोड़ा कि जो पेशेंट है ना उसको एमआरआई कॉन्ट्राइंडिकेटेड होती है। आजकल तो फिर भी दोस्तों ऐसी सेफ एमआरआई आ गई हैं, बट फिर भी पेशेंट को ये बताया जाता है कि भाई जो एमआरआई है वो क्या नहीं रहती आपकी, सेफ नहीं होती आपके लिए, ठीक है। लेकिन वो पूछे सर माइक्रोवेव ओवन का यूज कर सकता हूँ क्या, मैं ये अलग अलग क्यों लिखा रहा हूँ, क्योंकि चार ऑप्शन आएंगे उनमें इस प्रकार से लिखा हुआ आएगा कि patient can not use microwave oven, patient can go for MRI, तो उसमें इस प्रकार से आपके क्वेश्चंस बनेंगे। इसलिए चार ऑप्शन तभी पता होगा जब आपको इस बारे में डिटेल नॉलेज होगी। तो नर्सिंग मैनेजमेंट की डिटेल नॉलेज होना बहुत जरूरी है। तो माइक्रोवेव ओवन का यूज किया जा सकता है, उसमें यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, ठीक है। कई जगह पे क्या होता है दोस्तों, मॉल वॉल के बाहर में इन, इन सब पे क्या होती है कि एंटी जो थेफ्ट जो डिवाइसेज है ना दोस्तों वो लगी हुई रहती हैं, तो उसको कहा जाता है कि भाई ज्यादातर जो दरवाजे के ऊपर डिवाइस लगी रहती है, क्या कहते हैं हम सामान खरीद के लाते हैं और जब हम बाहर निकलते हैं ना तो वो स्कैन कर लेता है कि भाई इसका बिल हुआ या नहीं हुआ। अगर बिल नहीं हुआ तो वो बीप करने लग जाती है वो मशीन, उसको बोलते हैं anti theft device on door. तो उसमें हम क्या करते हैं, पेशेंट को कहते हैं अवॉइड करना है आपको उसको भी, ठीक है। तो अवॉइड स्टैंडिंग ओवर anti theft device, ठीक है। इनडोर लिख लो यार, इससे सही नहीं लगेगा, नहीं फिर लैंग्वेज नहीं बन पाएगी, इनडोर वेज। इसके बाद में दोस्तों पेशेंट को आपको क्या बताना है कि भाई जैसे मान लो आप कहीं कहीं जा रहे हो, सिक्योरिटी में क्या होता है वो मेटल डिटेक्टर होता है, तो उसके लिए भी हम पहले से उसको बताओ भाई मेरे पेसमेकर लगा हुआ है, तो वो क्या कर लेते हैं मेटल डिटेक्टर को क्या कर लेते हैं दोस्तों, ऑफ कर लेते हैं। तो inform the inform the security security for presence of pacemaker, presence of pacemaker, कि भाई पेसमेकर का प्रेजेंस उसको बताना है ताकि वो क्या कर ले, ऑफ कर ले मेटल डिवाइस को, जो मेटल जो डिवाइस उसको वो क्या कर ले दोस्तों, ऑफ कर ले। इसके लिए उसको ये चीजें बताई जाती, ठीक है। और क्या होगा इसके अंदर यार, हाँ ऐसे पेशेंट को है ना, जैसे मान लो एसिंक्रोनाइज्ड है ना, तो उसमें तो भाई हार्ट रेट जितना होगा उस हिसाब से वो काम करेगा नहीं करेगा। तो पेशेंट को हम कहते हैं भाई जो आपके जो हार्ट रेट है ना उसको आपको क्या करना है दोस्तों, नोट करना है। हार्ट रेट को क्या करना है, नोट करना है। क्यों? क्योंकि मान लो हार्ट रेट कम हो गई तो उसको फिर रीसेट करना पड़ेगा, वापस से सेट करके फिर उस, उस हिसाब से क्या करते हैं पेसमेकर को हम वो करते हैं कि भाई इतनी हार्ट रेट होता भी तुम्हें क्या करना है, काम करना है। तो उसके लिए हार्ट रेट को नोट करने के लिए कहा जाता है। साथ में दोस्तों ऐसे पेशेंट को हम कहेंगे कि भाई आपके पेसमेकर लगा हुआ है, कभी बेहोश हो जाए कुछ भी हो जाए तो कम से कम किसी को पता रहे, तो आपको हमेशा क्या तो इन्फॉर्मेशन कार्ड रखना है अपने पास, या फिर दोस्तों आजकल क्या आते हैं वो ब्रेसलेट आते हैं ना, जो उसको बोलते हैं मेडी अलर्ट, मेड अलर्ट ब्रेसलेट, उनको वो क्या करे पहने, ठीक है। तो ताकि मान लो एकदम से कोई बेहोश हो गया रोड के ऊपर और आपको पता नहीं है भाई इसके पेसमेकर है, ठीक है, तो पेसमेकर पता होना क्या जरूरी है। तो वो अगर जब वो अगर वो ब्रेसलेट पहनता है या इन्फॉर्मेशन कार्ड होगा तो हम पता लगा लेंगे कि हाँ भाई इसकी ये चीज़ें क्या है लगी हुई है, ठीक है। बस बहुत है यार, एक बार मैं दोबारा से रिवाइज करवा देता हूँ, थोड़ा सा ज़्यादा हो गया ये। पहला क्या है कि जो पेशेंट है दोस्तों उसको हम क्या बताएंगे भाई आपको बीच बीच में आके कार्डियोलॉजिस्ट मिलना है कि सही से काम कर रहा है या नहीं करना। इन्फेक्शन के साइन को रिपोर्ट करना है, इंसिजन साइट को चार दिन तक आपको और रखना है, ड्राई रखना है, लिफ्टिंग जब तक रोकनी है जब तक कि अवॉइड लिफ्टिंग जब तक, ठीक है। वैसे नॉर्मल फंक्शनिंग करता है पर्सन, कुछ दिन तक उसको मना करते हैं वो। एमआरआई सेफ नहीं है अगर इसके लिए तो नहीं करवा सकते, माइक्रोवेव यूज किया जा सकता है। एंटी थेफ्ट जो डिवाइसेस लगी होती है उस स्टैंड पे आपको अवॉइड करना है ज़्यादा देर तक खड़े रहना। और इस सिक्योरिटी पर प्रेजेंस ऑफ पेसमेकर को हम अगर पेसमेकर है तो आप सिक्योरिटी को बोलोगे, मेटल डिवाइस को ऑफ कर लेगा। हार्ट रेट को क्या करना है नोट करना जरूरी होता है, और इन्फॉर्मेशन जो कार्ड या या मेड अलर्ट जो ब्रेसलेट है वो पहनना क्या होता है दोस्तों जरूरी होता है, ठीक है। चलो एक बार इस क्वेश्चन को देखते हैं अब क्या है ये।
अब क्वेश्चन ये है कि भाई जो नर्स है ना, प्लान ऑफ केयर में क्या इंक्लूड करना चाहिए, ध्यान रखना क्वेश्चन में ये लाइन बहुत जरूरी है, इसमें प्लान ऑफ केयर के अंदर क्या इंक्लूड करना चाहिए। पहले रखा instruct the client that it is better to sleep on two pillows, कोई ऐसी चीज नहीं करने की जरूरत है कि भाई आपको दो पिलो लगाने पड़ेंगे, कहीं बताया मैंने आपको, कहीं नहीं बताया तो गलत है। Encourage the client to reduce activity from former level, ये भी गलत है, एक्टिविटी भी उतनी ही करनी पड़ती है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं आती एक्टिविटी करने में, ठीक है, तो ये भी गलत है। Teach the client to keep daily accurate record of the pulse, this is the right answer, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि अगर वैसे ही एसिंक्रोनस ऑन डिमांड नहीं है तो हार्ट रेट जो है वो उस हिसाब से ये करता है, तो क्लाइंट को बताना जरूरी है कि भाई आपको आपकी जो पल्स है उसका एक्यूरेट रिकॉर्ड रखो, क्योंकि उसको क्या किया जा सकता है, प्री सेट सेट कर देते हैं, उसको वापस से प्री सेट कर देते हैं, भाई इतने पे काम करे, अगर हार्ट रेट कम आ रही है तो उसको सही से और ज्यादा इंक्रीज कर देते हैं, पेसिंग को इंक्रीज कर देते हैं, तो ये राइट आंसर होगा। फोर्थ जो ऑप्शन वो थोड़ा सा डाउट में डालेगा, inform the client that the pacemaker functions when the heart rate drops below a preset rate, ये सिंक्रोनाइज्ड में होता, लेकिन यहां पर साफ साफ लिखा हुआ है क्या है, एसिंक्रोनाइज है, ठीक है, इसलिए इसका आंसर ये नहीं आएगा, तो ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what assessment of the pulse should the nurse identify when a client is on demand pacemaker is functioning effectively. On demand pacemaker किसी भी क्लाइंट के अंदर लगा हुआ है तो आपको कैसे पता लगेगा दोस्तों कि वो सही से काम कर रहा है या नहीं कर रहा। सर उसमें वो नहीं लिखा है मैंने, सेंटेंस नहीं लिखवा है ना, तो लिखो नॉन ऑन डिमांड पेसमेकर और एसिंक्रोनस पेसमेकर वाले क्लाइंट को, वाले क्लाइंट को अपनी हार्ट रेट का रिकॉर्ड रखना चाहिए, अपनी हार्ट रेट का रिकॉर्ड रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what assessment of the pulse should the nurse identify. ठीक है, आपको कोई भी क्लाइंट की पल्स असेस करनी है तो ऑन डिमांड पेसमेकर के मामले में आप सही से काम कर रहा है या नहीं कर रहा, तो क्या चीज इसके अंदर क्या करोगे, असेस करोगे। पहले रेगुलर रिदम, भाई जरूरी नहीं होती रिदम रेगुलर रहेगी, कभी कम होगी तो पेसमेकर ज्यादा काम करेगा, कभी ज्यादा होगी तो कम करेगा, तो कभी भी रेगुलर रिदम नहीं बनी होती है। ये चीज क्या है, बिल्कुल गलत है। पेसमेकर उस हिसाब से काम करेगा जिस हिसाब से हार्ट रेट रहेगी, ठीक है, तो रेगुलर रिदम नहीं आती। दूसरा palpable at all pulse site, कि सारी पल्स साइट, भाई पेसमेकर है ना, वो ध्यान रखना वो रेट को जरूर अफेक्ट करता है, वॉल्यूम को अफेक्ट नहीं करता है, ध्यान रखना। और हम पल्स को फील करते हैं तो उसमें वॉल्यूम भी फील करते हैं ना, देखो तो pacemaker affect only rate not volume, तो ये वॉल्यूम को अफेक्ट नहीं करता, इसलिए ये चीज ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों आपका गलत हो जाएगा। थर्ड ऑप्शन के at least at the demand rate, ये बिल्कुल सही है। हमारी बॉडी को जिस हिसाब से डिमांड होती है तो ऑन डिमांड पेसमेकर क्या काम करता है, उतना ही दे देता है, ठीक है, बस। Equal to the pacemaker setting, नहीं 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 नहीं, सेटिंग को क्या किया जा सकता है दोस्तों, इंक्रीज किया जा सकता है, कम किया जा सकता है, ठीक है, क्योंकि ये ऑन डिमांड है, इसके अंदर सेंसिंग है तो इस हिसाब से क्या करेगा, ये काम करेगा, एसिंक्रोनस नहीं है ये, ठीक है, हाँ एसिंक्रोनस लिखा वहां पे, ठीक है, तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो at least at demand rate के ऊपर अगर जितनी डिमांड है, जितनी डिमांड रेट है, उतना अगर वो क्या दे रहा है दोस्तों आपका जो फंक्शन कर रहा है, तो इसका मतलब हम कहेंगे कि पेसमेकर क्या कर रहा है, सही काम कर रहा है। तो लिख लो, लिखो इसमें on demand pacemaker, on demand pacemaker अगर डिमांड रेट पर, अगर डिमांड रेट पर काम कर रहा है, काम कर रहा है, कर रहा है, तो हम यह, तो हम यह आइडेंटिफाई कर सकते हैं, तो हम यह आइडेंटिफाई कर सकते हैं, कर सकते हैं कि पेसमेकर, थोड़ा सा बोरिंग है ये टॉपिक, मैं समझता हूँ यार इस चीज़ को ना, लेकिन मेरे को पढ़ाना पड़ता ही है। पेसमेकर इफेक्टिवली काम कर रहा है, काम कर रहा है, मुझे भी पता है कि थोड़ा सा बोरिंग, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक client is receiving continuous ECG monitoring while, ठीक है मैं पहले इसको जूम कर देता हूँ तो क्या आपको अच्छे से देखिए, फिर नीचे वाले ऑप्शन दिखा दूंगा। एक client is receiving continuous ECG monitoring while intravenous medication is being administered for premature ventricular complexes. किसी भी क्लाइंट के अंदर पीवीसीज बने हुए हैं दोस्तों, और उस क्लाइंट की क्या हो रही है, कंटिन्यूअस ईसीजी मॉनिटरिंग हो रही है, हम साथ में इंजेक्शन भी लगा रहे हैं। What dysrhythmia does the nurse conclude that the client is experiencing when the following rhythms. देखो क्वेश्चन को उसने डाउटफुल बनाया है, बच्चे सोचेंगे कि यार ये क्या है, पीवीसी है क्या। उसने कहा कि मैं पहले उसको पीवीसी था, अब उसके ईसीजी में ये स्ट्रिप आ गई है, ठीक है, तो अब बताओ इसको अंदर कौन सी कंडीशन दिखाई दे रही है, ये क्या है। बस आपको ईसीजी स्ट्रिप देखना है और कंडीशन बतानी है, ये था क्वेश्चन सिंपल सा, बट उन्होंने बस आपको डराने के लिए थोड़ा सा बड़ा सा बना दिया। पहला क्या दे रखा है दोस्तों, एट्रियल फ्लूटर। भाई एट्रियल फ्लूटर के अंदर कौन सा अपीयरेंस दिखाई देता है, सो टूथ अपीयरेंस दिखाई देता है।
सो टूथ अपीयरेंस, ठीक है, इस प्रकार से होगा, फिर क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स आ जाएगा, फिर इस प्रकार से होगा, फिर क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स, तो ये क्या होता है, सो टूथ अपीयरेंस होता है। तो ऐसा तो है नहीं। एट्रियल फिब्रिलेशन के अंदर तो क्या होती है दोस्तों, पी वेव नहीं होती, फिर क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स होता है, फिर आगे भी पी वेव नहीं होती, फिर क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स होता है, तो वो क्या कहलाता है, एट्रियल फिब्रिलेशन कहलाता है, तो ऐसा भी नहीं है। वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन के अंदर तो कोई वेव दिखाई नहीं देती है, पी क्यू आर एस टी कोई वेव नहीं पता चलता, तो this is ventricular fibrillation. Ventricular tachycardia क्या होता है दोस्तों, इस क्वेश्चन में उसने इस प्रकार से क्यों कहा कि उस पेशेंट को पहले पीवीसी था और अब ईसीजी देखो, एक्चुअली में पीवीसी जो है ना दोस्तों, उसके अंदर क्या होता है कि अगर पीवीसी कंटिन्यूअसली तीन या उससे ज्यादा हो जाए एक रो के अंदर, तो उसे हम किस नाम से जानते हैं, वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया के नाम से जानते हैं। तो पहले उस क्लाइंट को क्या था, प्री मैच्योर वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया था, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स जो था प्रोलोंग था, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स क्या था, प्रोलोंग था। और एक चीज और क्या होती है पीवीसी के अंदर, जो टी वेव होती है वो just opposite of R wave होती है, just opposite of R wave, opposite of R wave होती है। तो वो क्या कहलाता है दोस्तों, आपका पीवीसी कहलाता है। कैसे मैं ये बताना चाह रहा हूँ, जैसे देखो ये पी वेव है, एक्चुअली में से क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स होता है और इसके बाद में इस प्रकार से टी वेव बनती है। बट यहाँ पर क्या होगा, एक तो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स क्या होगा, ब्रॉड हो जाएगा, ठीक है, और साथ में जो टी वेव है ना वो इस प्रकार से यहाँ टी वेव आ जाती है, ठीक है, नीचे की तरफ टी वेव आती है, ये जस्ट ऑपोजिट आता है, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स इधर है, जस्ट जस्ट उसका क्या आता है दोस्तों, टी वेव जस्ट उसकी ऑपोजिट आ जाती है, तो उसे हम किस नाम से जानते हैं, पीवीसी के नाम से जानते हैं। और तीन उससे ज्यादा पीवीसी अगर कंटिन्यूस हो जाती है ना तो उसे हम किस नाम से जानते हैं, वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया। तो ये वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया है, मैंने एक क्वेश्चन में आपको पहले ही बताया था। तो इस प्रकार की अगर कहीं भी चीजें दिखाई दे बिल्कुल, तो वो क्या कहलाता है दोस्तों, वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया कहलाता है। अब इस क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखवाने का, आप सीधा लिखना वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया की ईसीजी ऐसी होती है, बस ऐसे लिख लो। वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया में, कार्डिया में तीन और मोर पीवीसी, तीन और मोर पीवीसी एक रो में होती हैं, एक रो में होती है। तो थोड़ा सा ऐसा बना लेना बस, ठीक है, ताकि याद रहे कि भाई कौन सा क्या था इसके अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, When a client develops ventricular fibrillation in a coronary care unit, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, थोड़ा सा, ठीक है, थोड़ा सा इसको ध्यान रखना। एक क्लाइंट है दोस्तों, वो वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन है कोरोनरी केयर यूनिट में, what is the responsibility of the first person to reaching the client. ध्यान रखो, मैंने आपको बताया था दोस्तों, ये कल की क्लास में भी यही क्वेश्चन था, ऐसा ही था थोड़ा। उसमें मैंने आपको बताया था कि कोई भी पर्सन है ना, उसको पल्सलेस वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया हो, ठीक है, पी को एक्चुअली में शॉर्ट लिखते हैं ना, या फिर वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन हो, दोनों कंडीशन के अंदर पहला काम जो पेशेंट है दोस्तों उसको हम शॉक देते हैं, डिफिब्रिलेट करते हैं, ठीक है। पहला काम क्या होता है, डिफिब्रिलेशन होता है, फिब्रिलेशन। अगर ऑप्शन में दोनों हैं सीपीआर और डिफिब्रिलेशन, तो भी हम किसको चूज करेंगे दोस्तों, डिफिब्रिलेशन को चूज करते हैं। तो ध्यान रखना पीवीटी और वीएफ दोनों के अंदर पहली जो प्रायोरिटी होगी दोस्तों वो किसकी होगी आपका, डिफिब्रिलेशन। कल का क्वेश्चन ये था कि सबसे ज्यादा प्रायोरिटी किसको देते हैं, तो ध्यान रखना आपको कितने भी क्लाइंट दे रखे हो, लेकिन किसी भी क्लाइंट के अंदर अगर वेंट्रिकुलर पल्सलेस वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया या फिर दोस्तों वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन दे रखे हैं, तो फर्स्ट प्रायोरिटी हम ऐसे क्लाइंट को क्या करते हैं, हम देते हैं। ऑक्सीजन देना ये सही नहीं कर पाएंगे, सीपीआर से कुछ नहीं हो पाएगा। एसिस्टोल हो अगर पल्सलेस इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी हो, दो चीजें होती हैं, एक एसिस्टोल मतलब हार्ट ने काम करना बिल्कुल बंद कर दिया, और पल्सलेस इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी मतलब कि उसमें ये होता है कि हार्ट के अंदर ब्लड तो होता नहीं है और इसी सही सी दिखाई देती है, तो वो उन सब में हम सीपीआर देते हैं और एड्रेनलिन लगाते हैं। लेकिन अगर वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया है, सॉरी पल्सलेस वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया है या वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन है, तो पहला काम क्या करना होता है दोस्तों, इनिशिएट करना होता है डिफिब्रिलेशन, नहीं तो पेशेंट की क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है, ठीक है। ये इसका तो कोई लेना देना नहीं है दूर दूर तक। एडमिनिस्टर सोडियम बाइकार्बोनेट इंट्रावेनसली, बिल्कुल गलत। चलो लिख लो इसको आप, देखो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग लिखाता हूँ। क्वेश्चन क्या लैंग्वेज थी, what is the responsibility first person to reaching the client. देखो वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन वाले क्लाइंट में, वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन वाले क्लाइंट के लिए के लिए नर्स की फर्स्ट प्रायोरिटी, नर्स या कोई भी पर्सन पहुंच रहा है, नर्स की फर्स्ट प्रायोरिटी डिफिब्रिलेशन देना है, डिफिब्रिलेशन देना पहले प्रायोरिटी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक client who had a myocardial infarction is in the coronary care unit on a cardiac monitor. The nurse observes ventricular irritability on the screen. What medication should the nurse prepare to administer? ठीक है, एक क्लाइंट है दोस्तों, क्या हुआ उसको, मायोकार्डियल इंफार्क्शन हुआ है कोरोनरी केयर यूनिट के अंदर, ईसीजी देख रहे हैं हम उसके, तो उसमें दिखाई दे रही है कि भाई वेंट्रिकुलर क्या है, इरिटेबिलिटी है, वेंट्रिकुलर इरिटेबिलिटी से रिलेटेड कोई भी डिसऑर्डर है। तो what medication should the nurse prepare to administer, ठीक है, जैसे वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया है, वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, पीवीसी भी हो सकती है, तो वो सब है। तो ऐसे क्लाइंट के अंदर आप कौन सी ड्रग दोगे, डिजोक्सिन दोगे, फ्यूसेमाइड दोगे, एमाइड्रोन दोगे या फिर नोरएपिनेफ्रिन दोगे, ठीक है। ये आपको मुझे क्या करना है दोस्तों, बताना है। अब इस क्वेश्चन के अंदर मैं आपको पढ़ा देता हूं जो एंटी एरिथमेटिक जो ड्रग्स है दोस्तों उनके बारे में हम बात करते हैं। एंटी डिसरिथमेटिक भी लिख सकता है वो, ठीक है, एंटी एरिथमेटिक भी लिख सकता है या फिर क्या लिख सकता है, डिसरिथमेटिक। पहला क्वेश्चन तो क्या बनता है कि दिया किसने है ये ड्रग क्लासिफिकेशन, कि ये क्लासिफिकेशन है दोस्तों, ये किसने दिया है? तो ये क्लासिफिकेशन दिया है वोगन विलियम्स ने, ठीक है, वोगन विलियम्स। उसने एंटी एरिथमेटिक जो ड्रग्स है दोस्तों उनको चार कैटेगरी के अंदर बांटा है। कल भी बताया था मैंने आपको वैसे, एक दो तीन और चार। पहले बताओ कौन सी आएगी? सोडियम, ठीक है, sodium channel blocker, sodium channel blocker. सुनो भाई, भाई मतलब बीटा ब्लॉकर। सुनो भाई कुछ चाहिए, कुछ मतलब potassium channel blocker, potassium channel चाहिए, calcium channel blocker, calcium channel blocker, calcium channel blocker, ठीक है। आजकल एक और क्लासिफिकेशन में ऐड कर दिया, अब तो आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, पांचवी में अदर्स लिख देते हैं। पहले से पढ़ते हैं हम सोडियम, ज्यादा डिटेल में नहीं पढ़ाऊंगा, जितना आपको जरूरत है ना उतना ही पढ़ेंगे, ठीक है, ज्यादा डिटेल में कोई फायदा नहीं है। सोडियम चैनल ब्लॉकर, बस जितना जरूरी होता है उतना पढ़ लो। इसकी तीन कैटेगरीज हैं, एक है फर्स्ट ए, फर्स्ट बी और तीसरी आपकी first C. First A, first B और फर्स्ट सी। ध्यान रखना, फर्स्ट जो ए है वो अलग अलग क्यों है, ये जब तीनों ही सोडियम चैनल को ब्लॉक करती हैं तो कुछ तो रीजन होगा ना। तो दोस्तों एक्चुअली में फर्स्ट जो ए है वो सोडियम चैनल को तो ब्लॉक करती है, साथ में पोटेशियम चैनल को भी ब्लॉक करती है ये साथ में, इसलिए ये फर्स्ट ए के अंदर रखी गई है। पोटेशियम जो चैनल है उनको भी क्या करती है दोस्तों, ये ब्लॉक करती है। फर्स्ट बी जो है दोस्तों ये सोडियम चैनल ब्लॉकर है, लेकिन पोटेशियम चैनल क्या है, ओपनर है। पोटेशियम चैनल क्या है, ये ओपनर है। और फर्स्ट सी है, सी का मतलब कुछ नहीं करने वाले ऐसे आदमी, नो इफेक्ट। ये सिर्फ और सिर्फ क्या है, सिर्फ और सिर्फ सोडियम चैनल क्या है दोस्तों, ब्लॉकर है। अब पहला जो क्वेश्चन इनमें बनता है ना, वो सिंपल सा आपको वो दे देगा कि भाई ये जो ड्रग है ना, ये कौन सी कौन सी कैटेगरी की ड्रग है। बस ये आपको थोड़ा सा क्या रखना है दोस्तों, इसमें ध्यान रखना है कि एग्जाम्पल्स आपको याद होने चाहिए, ज्यादा भी नहीं तो। तो इसके ध्यान रखना, एक तो क्विनिडीन और एक प्रोकेनामाइड होती है, ठीक है, दो ड्रग आती है इसके अंदर, एक क्विनिडीन आती है, एक आती है प्रोकेनामाइड, ठीक है, दो ड्रग आती हैं क्विनिडीन और प्रोकेनामाइड। अब ये तो यार याद ही करनी पड़ेगी, इसमें तो मैं भी कुछ नहीं कर सकता। फर्स्ट बी वाली याद हो जाएंगी जल्दी। ये इसके अंदर एक ड्रग है लिग्नोकेन, सब जानते हैं लिग्नोकेन को, और एक ड्रग है फेनिटोइन, उसको भी सब जानते हैं फेनिटोइन, ठीक है, लिग्नोकेन और फेनिटोइन। एक टोकेनाइड और होती है, बट याद करने की जरूरत आपको यहाँ पे है नहीं। एक इसके बाद है फर्स्ट सी। फर्स्ट सी के अंदर भी दो ड्रग आती हैं, ज्यादा नाम याद करना इतना मुश्किल नहीं है, क्योंकि फ्लीकेनाइड एक तो फ्ली आ गया, साथ में क्या है, कैनाइड है, एक एन आ गया, साथ में क्या है, कैनाइड है। पर जिन बच्चों को बिल्कुल मेमोरी ऐसी होनी कि याद ही नहीं होती, भाई स्टार्टिंग की टर्म याद कर लिया करो, जैसे फ्ली एन, ये कौन सी होती है, फर्स्ट सी में होती है, तो ज्यादा भी याद नहीं हो तो फ्ली कैनाइड और एन कैनाइड, लिग्नोकेन, फेनिटोइन, क्यूनिडीन और प्रोकेनामाइड, ठीक है, ये फर्स्ट सी के अंदर आती है। बस मेन आपको ड्रग्स याद रखनी है इनके अंदर, और ज्यादा अगर आपको याद नहीं रहो तो आप कम से कम ड्रग तो क्या करना याद रखना। फर्स्ट जो बी वाली जो ड्रग है ना, ये वेंट्रिकुलर एरिथमिया से रिलेटेड, जो वेंट्रिकल से एरिथमिया से रिलेटेड जो है उसमें यूज की जाती है। बस ये क्वेश्चन और याद रख लेना, वेंट्रिकुलर एरिथमिया, क्योंकि आपने लिग्नोकेन देखा होगा बहुत जगह आया है एरिथमिया में क्या करते हैं हम इसका यूज करते हैं। वेंट्रिकुलर जो एरिथमिया दोस्तों उसके अंदर हम इसका क्या करते हैं, यूज करते हैं। तो थोड़ा सा इसको क्या देख लेना, याद कर लेना। इसके बाद में एक दो क्वेश्चंस बनते हैं, तो एक तो लिग्नोकेन से बनता है कि भाई लिग्नोकेन है ना वो ड्रग ऑफ चॉइस है किसके अंदर, तो lignocaine is, lignocaine is drug of choice. अब मैंने ये वाला जो क्वेश्चन है ना ये उसके अंदर भी डाला था, ठीक है, कि भाई किसी भी पेशेंट को डिजॉक्सिन से वो हो जाती है, मान लो पॉइजनिंग या हो जाती है, तो आप क्या दोगे डिजॉक्सिन के अंदर, तो सबने लिखा था कि भाई इसके अंदर क्या देंगे, डीजी बैंड देते हैं, ठीक है, उस प्रकार से लिखा था। लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखना, क्वेश्चन क्या है वो पूरा पढ़ना है, सिर्फ इतना लिखा है डिजॉक्सिन कि भाई क्या है, एंटीडोट क्या है, क्या काम डीजी बैंड देते हैं, लेकिन अगर ऐसे लिखा है कि डिजॉक्सिन या डिजिटेलिस भी लिख सकता है, ध्यान रखना वो डिजिटेलिस मतलब डिजिटेलिस देने के कारण या डिजॉक्सिन देने के कारण पेशेंट के अंदर क्या हो गया, वेंट्रिकुलर एरिथमिया हो गया। वेंट्रिकुलर एरिथमिया मतलब वेंट्रिकुलर टेकिकार्डिया, वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन होना, वेंट्रिकुलर एरिथमिया हो गया, तब आप उसको ये नहीं दोगे, आप इसमें लिग्नोकेन दोगे आप उस पेशेंट को। अगर डिजॉक्सिन देने के कारण किसी भी पेशेंट के अंदर वेंट्रिकुलर टेकिकार्डिया हो जाए या वेंट्रिकुलर क्या हो जाए दोस्तों, फिब्रिलेशन हो जाए, तो उस पेशेंट को हम क्या देंगे दोस्तों, उसको हम लिग्नोकेन देंगे। क्या देंगे, लिग्नोकेन। दूसरा एक में और ड्रग ऑफ चॉइस है ये, कोई भी पेशेंट है दोस्तों उसको मायोकार्डियल इंफार्क्शन हुआ और मायोकार्डियल इंफार्क्शन के बाद में उसको वेंट्रिकुलर टेकिकार्डिया वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन हो जाए तो उसको बोलते हैं पोस्ट एमआई। पहले से नहीं है, मतलब एम, एक तो डायरेक्ट हो वीटीयूवीएफ, एक एमआई के कारण हो, तो post MI ventricular arrhythmia, ventricular arrhythmia. तो दो अच्छे अच्छे क्वेश्चंस बन गए कि भाई लिग्नोकेन जो है वो किस किस के अंदर क्या होती है, ड्रग ऑफ चॉइस होती है। अब एक ये ड्रग है फ्लिकेनाइड, इसका भी एक क्वेश्चन बनता है, ठीक है, तो ये क्वेश्चन लिख लो भाई, फ्लिकेनाइड जो है is drug of choice in, अब मैंने आपको पढ़ाया हुआ है ये, ये जो डिसऑर्डर है मैंने पढ़ा, पढ़ाया हुआ है आपको डब्ल्यू पी डब्ल्यू सिंड्रोम। अब इसकी फुल फॉर्म आप लोग बताओ, मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने बहुत बार पढ़ा दिया आपको। तो आज का जो क्वेश्चन है वो ये है कि डब्ल्यू पी डब्ल्यू सिंड्रोम की फुल फॉर्म क्या होगी, और दूसरा क्वेश्चन ये कि इसके अंदर होता क्या है, ईसीजी चेंजेस क्या होते हैं, ईसीजी चेंजेस। एक तो फुल फॉर्म बतानी है, एक आपको क्या बताना है दोस्तों, ईसीजी चेंजेस बताना है। तो ये दोनों चीजें मुझे आप, आप, आप लोगों को मुझे बतानी है, ठीक है, बस बहुत है इतना। इसके बाद में आ जाओ सेकंड बीटा ब्लॉकर में, beta blocker second degree class, second class में तो बीटा ब्लॉकर यार पढ़ाने की जरूरत है नहीं आपको। टैकी एरिथमिया के अंदर हम यूज करते हैं, एट्रियल टैकीकार्डिया हो जाए, एट्रियल फिब्रिलेशन हो जाए, वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया हो जाए, वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन हो जाए, इन सब में हम क्या करते हैं, बीटा ब्लॉकर यूज करते हैं, ठीक है। तो टैकी एरिथमिया लिख देता हूँ, एरिथमिया हार्ट रेट मतलब सब में बढ़ी हुई रहे तो उसके अंदर हम बीटा ब्लॉकर क्या करते हैं दोस्तों, यूज करते हैं। जैसे प्रोप्रानोलोल यूज करते हैं, मेटाप्रोलोल यूज करते हैं, तो ये सब हम इसके अंदर क्या करते हैं, यूज करते हैं। तो ये क्या होती है, बीटा ब्लॉकर होती है। सुनो भाई कुछ चाहिए। अब potassium channel blocker next third. अब इसमें एक ड्रग मैं बहुत अच्छे से पढ़ाऊंगा, जो जो हमारा जो क्वेश्चन है उसका भी आंसर है, उसको हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। इसके अंदर ज्यादा नहीं ना तो ये ड्रग तो जरूर याद रख लेना कि एमियोडेरोन, इसके अंदर एक ड्रग आती है आपकी एमियोडेरोन, क्या आती है दोस्तों, ड्रग आती है। पहली चीज क्वेश्चन ध्यान रखना कि ये क्यूटी इंटरवल को प्रोलोंग करता है। क्यूटी इंटरवल को क्या करता है दोस्तों, ये एक तो इंक्रीज करता है, ठीक है। क्यूटी इंटरवल को क्या करता है, एक तो ये इंक्रीज करता है। दूसरा, जितनी भी ड्रग है उन सब में ये लॉन्गेस्ट एक्टिंग है, बहुत दिनों तक ये क्या करती है दोस्तों, काम करती है अपना, लगभग तिरपन दिन तक, 53 डेज। इसका जो हाफ टाइम है वो कितना होता है, लगभग 53 डेज होता है। तो थोड़ा सा ध्यान रखना। साथ में दोस्तों इसकी क्लास थर्ड जरूर है, लेकिन ये परफॉर्म सारा करती है, फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ क्लास सारे का एक्शन क्या करती है दोस्तों, ये परफॉर्म करती है। लेकिन मेन जो एक्शन परफॉर्म करती है वो कौन सी का करती है, थर्ड क्लास का करती है। तो थोड़ा सा ये भी ध्यान रख लेना कि इसके ऑल मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, चारों ही काम कर रही है ये, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग है भाई ये। और इसका जो यूज जो किया जाता है ना, किसी भी प्रकार का एरिथमिया हो, बस उसके अंदर क्या नहीं होना चाहिए, क्यूटी प्रोलोंग्ड नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये खुद क्यूटी क्या करती है, प्रोलोंग्ड करती है। सबके अंदर हम क्या करते हैं दोस्तों, यूज करते हैं। तो use in all arrhythmia, use in all arrhythmia except prolonged QT. बस क्यूटी इंटरवल प्रोलोंग्ड नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये खुद इंक्रीज कर रही है, मैंने आपको भी बताया है यहां पर, इसलिए तो लिखा है क्यूटी इंटरवल को। अब ये खुद इंक्रीज कर रही है तो पहले से इंक्रीज है तो और ज्यादा इंक्रीज कर देगी। अब क्वेश्चंस थोड़े से बनते हैं कि भाई ड्रग ऑफ चॉइस किस किस के अंदर होती है, तो ड्रग ऑफ चॉइस होती है दोस्तों ये वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया में और वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन में, ठीक है। अब ये मत कह देना सर डिफिब्रिलेशन होता है, वो ड्रग नहीं है ना, वो पूरा ट्रीटमेंट है। ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस लिखा है मान लो वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन में तो डिफिब्रिलेशन आएगा, ठीक है। लेकिन ये ड्रग की बात कर रहे हैं तो यहां पर क्या होती है, ड्रग ऑफ चॉइस होती है। दूसरा ड्रग ऑफ चॉइस होती है ये कि आपको रिदम कंट्रोल करनी है एट्रियल फ्लूटर या एट्रियल फिब्रिलेशन में, तो आर एच रिदम कंट्रोल अभी समझा दूंगा, control in atrial flutter and atrial fibrillation. देखो दो चीजें होती हैं, एक होती है रेट और एक रिदम। बोलो रेट 300 चली गई, उसको कंट्रोल करने के लिए ड्रग ऑफ चॉइस नहीं है ये। लेकिन दोस्तों अगर ईसीजी की जो रिदम है उसको हमें सही लाना है, ठीक है, उस रिदम को नॉर्मल लाना है, तो ड्रग ऑफ चॉइस क्या होगी दोस्तों आपकी, एमियोडेरोन होगी। अब लेकिन आपके दिमाग में क्वेश्चन होना चाहिए, यहां पर क्वेश्चन होना चाहिए था ये कि drug of choice in rate control क्या होगा सर इसमें। जब रिदम कंट्रोल तो आपने ये बता दिया कि भाई एमियोडेरोन है, तो रेट कंट्रोल में कौन सी होगी? तो जो रेट कंट्रोल जो होती है दोस्तों उसके अंदर हम क्या यूज करते हैं, beta blocker drug of choice होती है। कौन सी ड्रग ऑफ चॉइस होती है, बीटा ब्लॉकर्स जो होती है दोस्तों वो इसमें क्या होती है आपकी ड्रग ऑफ चॉइस होती है। थोड़ा सा ये ध्यान रख लेना। एक एमियोडेरोन के जो साइड इफेक्ट है ना उससे रिलेटेड और क्वेश्चन बनता है। एमियोडेरोन के जो साइड इफेक्ट है उससे क्वेश्चन पूछ लेते हैं, उस साइड इफेक्ट भाई एमियोडेरोन के क्या क्या साइड इफेक्ट होते हैं। तो इसकी एक ट्रिक है वो आपको याद रखना है कि एमियोडेरोन क्या है, एक पोटेशियम चैनल ब्लॉकर है। तो पहले लिख लेना, ये फेमस है वैसे ट्रिक, ये पोटेशियम चैनल ब्लॉकर, ठीक है। इस ट्रिक में एक दो चीज तो आपको खुद ही मिल जाएंगी, makes liver and skin toxic, liver and skin toxic. Potassium channel blocker, मैं थोड़ा सा इधर कर देता हूं, blocker makes liver and skin toxic, ठीक है। पहला है दोस्तों इसके अंदर पोटेशियम, तो इसे याद रख लेना। पोटेशियम ऐसे मैंने लिखा है, इसको ऐसे लिखना आप, है ना, ऐसे लिख लो, ये ज्यादा सही रहेगा। पोटेशियम, तो पी आ गया, तो ये पेरिफेरल न्यूरोपैथी और पल्मोनरी फाइब्रोसिस करवाती है। पेरिफेरल जो नर्व्स हैं उनके अंदर उनको अफेक्ट करती है, तो पेरिफेरल न्यूरोपैथी, न्यूरोपैथी और एक चीज और याद रखना साथ में पल्मोनरी फाइब्रोसिस, पल्मोनरी जो फाइब्रोसिस है दोस्तों वो क्या करवाती है, ये कोज करवाती है। ये डिपॉजिट हो जाती है कॉर्निया में जाकर, तो उसको बोलते हैं कॉर्नियल डिपॉजिट्स। तो ये कॉर्नियल जो डिपॉजिट्स है दोस्तों वो और क्या करती है, कोज कराती है, ठीक है। इसके कारण जो स्किन है ना दोस्तों वो क्या हो जाती है, ब्लू या ग्रे कलर की स्किन हो सकती है, ब्लू या ग्रे क्या हो सकती है दोस्तों इसके अंदर स्किन हो सकती है। तो ब्लू या ग्रे कलर की क्या कोज कर देता है, ये स्किन कोज कर देता है। अब इसमें ना देखो आप, आपने वो रेड मैन सिंड्रोम सबने पढ़ा हुआ होगा, भाई रेड मैन सिंड्रोम, तो आज का क्वेश्चन ये भी है, आज का एक क्वेश्चन जोड़ो, ये तो मैं बताऊंगा। क्वेश्चन आया कि भाई रेड मैन सिंड्रोम तो आपको बताऊंगा कौन सी एंटीबायोटिक है, कौन सी ड्रग है, रेड मैन सिंड्रोम कौन सी ड्रग के कारण होता है। तीसरा क्वेश्चन है शायद आज का ये। ये जो ड्रग है ना दोस्तों ये ब्लू मैन सिंड्रोम कोज करती है। तो ये क्वेश्चन आ जाए भाई ब्लू मैन सिंड्रोम कौन सी ड्रग कोज करती है, तो एमियोडेरोन आएगा, ठीक है। तो ये भी ऐसे भी लिखा हो सकता है blue man syndrome, blue man, ठीक है। तो ये भी थोड़ा सा इसमें आपको क्या करना है, इसको ध्यान रखना है। इसके बाद है दोस्तों मेक्स, तो मेक्स से M M for heart, sorry myocardium, तो मायोकार्डाइटिस, मायोकार्डाइटिस। अब लीवर है तो भाई लीवर का टॉक्सिसिटी कोज करेगी और क्या कोज करेगी, तो लीवर टॉक्सिसिटी या हिपेटोटॉक्सिसिटी भी लिखा हुआ सकता है, लीवर टॉक्सिसिटी। स्किन के अंदर दोस्तों ये फोटो सेंसिटिविटी कोज करवाती है, फोटो सेंसिटिविटी टू स्किन, कोज करवाती है। और टॉक्सिक का मतलब क्या होता है दोस्तों, ये हाइपो और हाइपरथायरॉयडिज्म कोज करवाती है, hypo and hyper thyroidism. Option में दोनों होंगे तो क्या चूज करोगे, हाइपो चूज करोगे, ध्यान रखना, ठीक है। तो पहला आंसर ये होगा और सेकंड आंसर ये होगा। अगर ऑप्शन में मान लो पहले में ए ऑप्शन में हाइपो दे दिया, सेकंड में हाइपर दे दिया, तो आप तो फंस गए, तो आप तो सर दोनों करवाता है, तो फिर हम क्या आंसर मानेंगे दोस्तों, इसका हाइपो आंसर इसका हम मानेंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा ये ध्यान रख लेना बस। अब लास्ट पढ़ लो, फोर्थ कैटेगरी की ड्रग है calcium channel blocker. Calcium channel blocker दो ड्रग्स मेनली इसके अंदर आती हैं आपकी, एक वेरापेमिल आती है और एक आपकी आती है डिलजेम, जिसको हम बोलते हैं डिल्टियाजेम, वेरापेमिल और डिलजेम, ठीक है। Take in in calcium channel blocker का यूज भी हम टैकी एरिथमिया में करते हैं। टैकी मतलब बढ़ी हुई एरिथमिया है ना, जैसे मान लो एट्रियल वेंट्रिकुलर, एट्रियल फिब्रिलेशन, ये वाली सब, ठीक है, वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया, वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन, तो वो सब क्या कहलाती है, टैकी एरिथमिया कहलाती है। तो उसके अंदर हम इसका क्या करते हैं दोस्तों, यूज करते हैं। थोड़ा सा चीजों को ध्यान रखना, एक तो देखो ये ध्यान रखना होता है कि भाई कैल्शियम चैनल ब्लॉकर और जो बीटा ब्लॉकर है ना, उन दोनों को हम कभी भी साथ नहीं देते हैं। तो कैल्शियम चैनल ब्लॉकर के साथ beta blocker should not be given, ये हार्ट को ना कंप्रेस कर देते हैं बिल्कुल, शुड नॉट बी गिवन, ठीक है, इसलिए नहीं देते हैं, हार्ट को क्या कर देते हैं, कंप्रेस कर देते हैं। एक क्वेश्चन और बनता है, क्वेश्चन बनता है दोस्तों कि एक ड्रग ऑफ चॉइस है, इसके अंदर ड्रग ऑफ चॉइस है भाई अस्थमा के पेशेंट में या सीओपीडी के पेशेंट के अंदर अगर पीएसवीटी हो जाता है, ठीक है, मैंने पढ़ाया हुआ सब कुछ, तो उसकी ड्रग ऑफ चॉइस होती है आपकी ये, ठीक है, क्या, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर। अब आपके दिमाग में यहां पर क्वेश्चन होना चाहिए, आया क्यों नहीं सर, अस्थमा और सीओपीडी नहीं है तो क्या देंगे, ये तो ड्रग ऑफ चॉइस अस्थमा और सीओपीडी के पेशेंट के अंदर, मैं अस्थमा और सीओपीडी की ड्रग ऑफ चॉइस नहीं बोल रहा हूं, इतने गलती मत कर देना भाई, मैं बोल रहा हूं कि अस्थमा और सीओपीडी के पेशेंट को अगर पीएसवीटी हो जाए तो फिर क्या होती है दोस्तों, calcium channel blocker drug of choice होती है। अब क्वेश्चन ये आ जाए कि भाई नॉन अस्थमेटिक के अंदर अगर पीएसवीटी हो जाए, पीएसवीटी इन नॉन अस्थमेटिक हो जाए तो उसको क्या दोगे, तो उसको देंगे हम एडिनोसिन, जिसका हाफ लाइफ बहुत कम होता है। एकदम से हम क्या करते हैं दोस्तों, यहां पर बिल्कुल ज्यादा सेंट्रल लाइन हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन सेंट्रल लाइन नहीं है तो हार्ट के बिल्कुल पास हम कैनुला लगाते हैं, और हार्ट के बिल्कुल पास मतलब इसमें लगाएं, एंटीक्यूबिटल फोसा में लगाएंगे और कोई जगह नहीं है तो, और फिर पहले ड्रग को पुश करते हैं और पीछे से एनएस करते हैं, ठीक है। लेविस की बुक में लिखा हुआ है बीस एम एल, वैसे हॉस्पिटल में ज्यादा टेन एम एल यूज किया जाता है, बट लेविस की बुक में लिखा हुआ है कि भाई जब एडिनोसिन दे रहे हो तो आप बीस एम एल पुश करो, ठीक है। तो थोड़ा सा उसको भी क्या देख लेना, ध्यान रख लेना, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर नहीं देखा ना अभी।
तो भाई वेंट्रिकुलर के ज्यादातर सबके अंदर ये यूज किया जा रहा है, तो वेंट्रिकुलर वाले में है ना मेनली हम क्या यूज करेंगे दोस्तों, एमियोडेरोन यूज करते हैं। वेंट्रिकुलर में मैंने आपको वैसे बताया कि एमियोडेरोन सब में ही यूज करते हैं, बस क्यूटी प्रोलोंगेशन नहीं होना चाहिए। तो लिख लो इसमें, देखो देखो एमियोडेरोन, मैं एमियोडेरोन बोल देता हूँ, ठीक है, वैसे एमियोडेरोन है ये, एमियोडेरोन वेंट्रिकुलर इरिटेबिलिटी में यूज की जाती है, बस इतना लिख लो, बहुत है, और मैंने पूरा डिटेल आपको लिखवा ही रखा है जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट दो क्वेश्चन बस, अब ज्यादा नहीं है, बिल्कुल ज्यादा टफ भी नहीं है ये क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। एक client is admitted to the coronary care unit with atrial fibrillation and a rapid ventricular response. एक क्लाइंट है दोस्तों कोरोनरी केयर यूनिट के अंदर एडमिट हुआ है, उसको एट्रियल फिब्रिलेशन है, साथ में रैपिड वेंट्रिकुलर रेस्पॉन्स है। The nurse prepare the cardioversion, nurse cardioversion क्या कर रही है, प्रिपेयर कर रही है। What nursing action is essential to avoid the potential danger of inducing ventricular fibrillation during cardioversion. भाई कहीं उस क्लाइंट के अंदर हो तो क्या रहा था एट्रियल फिब्रिलेशन, और कहीं उसके अंदर वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन नहीं हो जाए, तो उसको रोकने के लिए दोस्तों नर्स को क्या याद रखना चाहिए। भाई कार्डियोवर्जन है ना, तो मैंने आपको बताया है डिफिब्रिलेशन में और कार्डियोवर्जन में मेन डिफरेंस क्या होता है कि भाई कार्डियोवर्जन का मतलब यह होता है कि भाई सिंक्रोनाइज्ड रूप से देते हैं। सिंक्रोनाइज्ड का मतलब क्या है कि जब आर वेव आ रही है ना, उस दौरान ही हम क्या करते हैं दोस्तों, जो शॉक है वो देते हैं। अब वो ऐसा तो है नहीं कि हमें पता होता भाई आर वेव कब आ रही है, ईसीजी लीड में देकर छोड़ देंगे, तो वो खुद क्या कर लेता है दोस्तों, उसको पता कौन लगाएगा, डिफिब्रिलेटर खुद लगाएगा। उसके लिए उसमें क्या होता है, मोड होता है, उसे हम किस नाम से जानते हैं, सिंक्रोनाइज्ड मोड। तो भाई आप दे रहे हो और अगर आपने कार्डियोवर्जन की जगह सीधा डिफिब्रिलेशन दे दिया ना, तो उस पेशेंट के अंदर वो एट्रियल फिब्रिलेशन से किसमें जा सकता है, वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन में जा सकता है। तो वो एट्रियल फिब्रिलेशन से वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन में नहीं जाए, इसके लिए आपको कार्डियोवर्जन देना है, ना कि डिफिब्रिलेशन देना है। कार्डियोवर्जन देने के लिए जो डिफिब्रिलेटर है उसके अंदर जो मोड है वो ऑन होना चाहिए कि भाई ये आर वेव आएगी तभी देगा, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स आएगी तभी देगा। तो इसलिए हमेशा ऐसे क्लाइंट के अंदर सिंक्रोनाइज जो स्विच है ना दोस्तों, वो किसमें होना चाहिए, ऑन पोजीशन के अंदर होना चाहिए। तो synchronizer switch is on, on position है, ये अगर पता है ना तो ये देना चाहिए। अगर आपने नहीं दिया, गलत दे दिया, वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन हो जाएगा। तो इसको आपको क्या करना है, कंफर्म करना है, ठीक है। बाकी सब ऑप्शन ऐसे energy set, energy level set its maximum level, कुछ नहीं है इसमें। Skin electrodes are applied after the T wave, ठीक है, नॉन सिंक्रोनाइज्ड के लिए दे रखा है ये। Alarm system of the cardiac monitor is functioning simultaneously. सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज क्या है वो ढूंढेंगे हम। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज क्या है इसमें कि भाई कार्डियोवर्जन अगर आपको देना है दोस्तों, तो सीधी सी बात है कि जो आपका डिफिब्रिलेटर है वो किसमें होना चाहिए, सिंक्रोनाइजर स्विच ऑन होना चाहिए। सिंक्रोनाइजर स्विच क्या होना चाहिए, ऑन होना चाहिए। तो लिखो, सीधा लिखाऊंगा मैं इसमें ना, इतनी लैंग्वेज नहीं लिखाऊंगा। कार्डियोवर्जन देने से पहले, कार्डियोवर्जन देने से पहले सिंक्रोनाइजर स्विच का ऑन पोजीशन में रहना, ऑन पोजीशन में रहना जरूरी है, रहना जरूरी है, बस, ठीक है। दिख गया होगा ना, थोड़ा सा ऐसे कर देता हूँ, पोजीशन लिखा हुआ है वहां पे, उसमें रहना जरूरी है। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि for which client should the nurse conclude that he prescription for digoxin is appropriate. मैंने आपको पूरा डिजॉक्सिन पढ़ाया हुआ है वैसे, है ना, भाई डिजॉक्सिन किसमें देते हैं। ईसीजी चार दे रखे हैं भाई, किसको देना है। पहले ईसीजी में देखो, यहाँ पर ये पी वेव है, क्यूआरएस, सॉरी पी वेव नहीं है, ये टी वेव है, दिस इज टी वेव, ये क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है, ये टी वेव है, पी वेव यहाँ नहीं है, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है, टी वेव है, पी वेव नहीं है, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है, टी वेव है, पी वेव नहीं, किसी में भी पी वेव नहीं है। पी वेव कौन सी कंडीशन में नहीं होती दोस्तों, एट्रियल फिब्रिलेशन में। तो ये किसकी है, एट्रियल फिब्रिलेशन की है ये, ठीक है। यहां पे आ जाओ, यहां पे P wave, QRS complex, T, P, QRS, T सब में है, और लगभग बॉक्स देखो कितने हैं, लगभग इसमें एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, तो रेगुलर भी है, ठीक है। और चार बॉक्स में होंगे, और अगर आप तीन का भाग दोगे लगभग लगभग लगा लो तीन में चार, तीन सौ में अगर चार का भाग दोगे तो चार सात अट्ठाईस, तो लगभग ये क्या है, ये नॉर्मल ईसीजी आ गई दोस्तों लगभग, है ना, क्योंकि सेवेंटी से ऊपर आ रहा है, सेवेंटी एटी के बीच में आएगी। तो ये आपकी कौन सी ईसीजी हो गई, एक नॉर्मल ईसीजी हो गई। आप बॉक्स गिन लो दो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स के बीच में, उसमें तीन सौ में उसको भाग दे दो तो वो हो जाएगा आपका। ये वाली ईसीजी तो शायद बच्चा भी बता देगा यार वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया की है ये, ठीक है, दिस इज वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया। अब ये वाली जो ईसीजी है ना दोस्तों, इसके अंदर थोड़ा सा देखो कि पी क्यू आर एस टी सब वेव हैं, बट इसके अंदर जो बॉक्सेज है ना वो कितने सारे बने हुए हैं दोस्तों, ठीक है। तो इसके अंदर हार्ट रेट जो है ना वो कम आएगी, देखने से पता लग रहा है कि कितने सारे बॉक्सेज हैं। तो ये वाली जो ईसीजी है, मैंने पूरे डिटेल में आपको ईसीजी वाली क्लास में पढ़ाया हुआ था, तो मैं चाहता नहीं हूँ कि आपको और ज्यादा टाइम वेस्ट हो। तो ये साइनस ब्रेडिकार्डिया है ये, ठीक है। वहां पर मैंने बॉक्स भी गिना था, हार्ट रेट भी हमने काउंट की थी, साइनस ब्रेडिकार्डिया है। तो अब आपको पता है दोस्तों कि जो डिजोक्सिन है वो मेनली किस किस में यूज करते हैं भाई, एट्रियल टेकीकार्डिया हो या फिर एट्रियल जो फिब्रिलेशन है दोस्तों वो हो, या फिर हार्ट जो फेलियर है, कार्डियोजेनिक जो शोक है, कार्डियोजेनिक शॉक है, इन सब कंडीशन में हम यूज करते हैं। तो इनमें से हमें एक ही ऑप्शन दिख रहा है एट्रियल फिब्रिलेशन, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, एट्रियल फिब्रिलेशन हो जाएगा। कि एट्रियल फिब्रिलेशन के अंदर हम क्या करते हैं दोस्तों, डिजोक्सिन का यूज करते हैं। एक बार सब क्वेश्चन को रिवाइज कर देता हूँ। क्वेश्चन नंबर टेन, सिंपल सी लाइन क्या है, इसको लिख लेना आप लोग, लिख लेना, ठीक है, कि एट्रियल फिब्रिलेशन के अंदर डिजोक्सिन यूज की जाती है, बस ऐसे लिख लेना, ठीक है। नेक्स्ट ये क्वेश्चन क्या था कि भाई कभी भी कार्डियोवर्जन देते हैं तो ये देखते हैं कि सिंक्रोनाइज्ड जो मोड है दोस्तों वो ऑन है कि नहीं है, ये जानना जरूरी होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भाई वेंट्रिकुलर इरिटेबिलिटी के अंदर हम कौन सी ड्रग यूज करते हैं, तो एमियोडेरोन क्या करते हैं दोस्तों, यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था भाई, कोई भी क्लाइंट अगर उसके अंदर वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन आ गया तो पहला काम क्या है भाई, क्लाइंट को डिफिब्रिलेट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों कि भाई ये जो क्लाइंट है इसकी ईसीजी क्या सो, शो कर रही है, तो वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया शो कर रही है ये वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक क्लाइंट के अंदर अगर हम मान लो कि ऑन डिमांड पेसमेकर लगा हुआ है और आपको पल्स असेस करनी है, तो बस हम ये जानेंगे भाई वो जितनी डिमांड रेट है उस पर दे रहा है या नहीं दे रहा है, बस ये इतना सा ध्यान रखना है और कुछ नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन ये है दोस्तों कि एक क्लाइंट है, उसके एसिंक्रोनाइज्ड पेसमेकर लगा हुआ है, तो हम बताएंगे कि भाई हार्ट रेट जो है ना उसको आपको कंटिन्यूस क्या करते रहना है, असेस करते रहना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था? ये क्वेश्चन थोड़ा सा डाउटफुल था, फिर भी मैंने आपको समझा दिया कि भाई किस कंडीशन के अंदर कार्डियोवर्जन करते हैं, तो tachycardia with ventricular tachycardia with pulse when pharmacological treatment has been failed. और लास्ट जो आज का क्वेश्चन था दोस्तों हमारा, नहीं सेकंड लास्ट है ये कि इस ईसीजी में क्या दिख रहा है, तो वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन दिख रहा है। और लास्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों कि जब भी पेसमेकर लगा हुआ होता है तो एक स्पाइक आता है, बस वो इसमें क्या हो रहा है, शो कर रहा है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको क्लास अच्छी लगी होगी। तो सभी लोग अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, खुश रहें। Thank you so much.